जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़। भारत के इतिहास में कुछ किरदार ऐसे हैं जिनका नाम एक दूसरे के बिना अधूरा है। ऐसे ही दो किरदार हैं aurangzeb और शिवाजी। आज हम बात करेंगे भारत के इन दो कैरेक्टर्स के बारे में जिन्होंने सेवनटीन सेंचुरी के हिस्ट्री को डोमिनेट किया था, छत्रपति शिवाजी महाराज और बादशाह आलमगीर aurangzeb. किस तरह से एक दूसरे के राइवल्स बनते हैं, किस तरह से एक दूसरे के साथ मुकाबला करते हैं, दोनों का कैरेक्टर कैसा होता है और किस तरह छत्रपति शिवाजी महाराज एक छोटी सी सेना के दम पर aurangzeb को चुनौती देके अपना इंडिपेंडेंट किंगडम कार्व करते हैं। ये सारी बातें बेहतर तरीके से समझने के लिए सबसे पहले हम मुगल्स के एडमिनिस्ट्रेशन को समझेंगे और साथ ही समझेंगे एक बहुत ही मोस्ट अवेटेड टॉपिक के बारे में जिसे मनसबदारी सिस्टम भी कहा जाता है। तो आइए पहले मुगल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को समझें और उसके बाद aurangzeb और शिवाजी के कैरेक्टर और उनके आपस में होने वाले स्ट्रगल के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो मुगल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम, यहां पे मैंने मुगल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को क्लासिफाई किया है अलग-अलग पार्ट्स में। किन-किन पार्ट्स में क्लासिफाई किया है एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले मुगल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम का सबसे पहला और सबसे बड़ा यूनिट क्या होगा? वो होगा एम्पायर, यानी कि साम्राज्य। Now this Mughal Empire was further subdivided into various categories. आइए देखते हैं एक एक करके कौन-कौन सी मेजर कैटेगरीज थी। सबसे पहले बात करते हैं हम एम्पायर्स का फर्दर सब डिवीजन होता है सूबा, या जिसे सूबे भी कहा जाता था। तो ये सूबे जो कि प्रोविंसेस भी होते थे, इन्हें आज की तारीख में अगर हम कंपेयर करें तो हमारे भारत के राज्यों से कंपेयर कर सकते हैं। अगर हम एम्पायर को नेशन से कंपेयर करें तो मुगल सूबों को हम भारत के राज्यों से कंपेयर कर सकते हैं कि एक नेशन में बहुत सारे प्रोविंसेस होते थे या जिसे सूबे कहा जाता था या सूबा कहा जाता था। These subas were further subdivided into sarkars. ये राज्य, ये प्रोविंसेस फर्दर सबडिवाइडेड होते थे सरकार में, जिसको आज हम कंपेयर कर सकते हैं डिविजन्स। हर स्टेट के अंदर बहुत सारे डिविजन्स होते हैं, उसी तरह से मुगल सूबों के अंदर भी बहुत सारे डिविजन्स होते थे, उन्हें ही सरकार कहा जाता था। Now every sarkar was further subdivided in pargana.
जैसे हर डिवीजन डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइडेड होता है, वैसे ही हर सरकार परगना में डिवाइडेड होती थी। And the parganas were further divided या सब डिवाइडेड इन महल्स, जिसे हम आज कंपेयर कर सकते हैं तहसील से। तो इस तरह से मुगल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम का जो डिवीजन था वो बहुत कुछ वैसा ही था जैसे कि आज हमारे नेशन का एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है, बस नाम का फर्क था। And these tehsils were further sub divided in villages, गांव, जो आज भी विलेजेस या गांव या ग्राम के नाम से जाने जाते हैं। तो ये तो हमने बात करी मुगल एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम में एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की। अब हम फर्दर आगे बात करेंगे कि इन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स को एडमिनिस्टर करने वाले ऑफिसर्स, डिपार्टमेंट्स और उनकी रैंक के क्या नाम थे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली बात, मुगल एम्पायर के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट पोजीशन होती थी द एम्परर, यानी कि बादशाह। जैसे कि यहां पे लिखा है absolute authority over every law, there was no law above the Mughal emperor. Mughal emperor was above every law, he was the law. वो जो चाहे मर्जी नियम बना सकता था। एब्सोल्यूट अथॉरिटी। देखिए, एम्पायर से लेके तो विलेज तक कहीं पे भी वो हस्तक्षेप कर सकता था, इंटरफेयर कर सकता था, इंटरवीन कर सकता था, चेंज ला सकता था। ये पावर एम्परर के पास में होता था, ना सिर्फ मुगल एम्पायर में बल्कि हम एंशिएंट और मेडाइवल टाइम्स की कई डायनेस्टीज और किंगडम्स में देखते हैं कि रूलर्स के पास ऐसे ही पावर्स होते थे और इसी तरह के पावर को एब्सोल्यूट अथॉरिटी कहा जाता है। जैसे कि करंटली किसी डेमोक्रेटिक कंट्री में इस तरह की एब्सोल्यूट अथॉरिटी नहीं होती प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट्स के पास में, लेकिन यही तो फर्क है डेमोक्रेसी और मोनार्की के अंदर। वहां पे ruler was above the law, absolute authority. Now every ruler was further assisted by, her ruler further assisted होता था एक वजीर के द्वारा। ये वर्ड, ये टर्म आपने कई बार सुना होगा, वजीर। शतरंज का खेल खेलते हुए भी आपने इस टर्म को सुना होगा। तो ये जो वजीर होता था, it was the deputy of the ruler. ये बिल्कुल रूलर के डेप्यूटी की तरह होता था, रूलर के राइट हैंड की तरह होता था, उसका चीफ एडवाइजर होता था, उसके बिहाफ पे एडमिनिस्ट्रेशन के दूसरे मामलों को देखता था। वैसे ये पोजीशन बलबन के द्वारा एबॉलिश कर दी गई थी। This is a fact, this you have to remember कि वो कौन सा रूलर था मेडाइवल टाइम्स में जिसने वजीर की पोजीशन को एबॉलिश कर दिया था, because he thought that at times wazir becomes very powerful, बहुत पावरफुल ये बन जाते थे और फिर कभी-कभी ये रूलर की पोजीशन को ही चैलेंज कर देते थे। लेकिन अकबर ने इस पोजीशन को ऑफिशियली रीएस्टैब्लिश किया। बलबन के बाद भी ऐसे बहुत सारे रूलर्स आए जिनका कोई ना कोई राइट हैंड होता था, उनका कोई खास मिनिस्टर होता था, लेकिन ऑफिशियली वो लोग वजीर नहीं होते थे क्योंकि इन्होंने पोजीशन अबॉलिश कर दी थी। अकबर ने इसको रिवाइव कर दिया था। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन थी। ये एक इंपॉर्टेंट एडवाइजर होता था एम्परर का और एम्परर को एडवाइस दिया करता था। अगली इंपॉर्टेंट पोजीशन या अगला इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट था दीवाने कुल। जैसे कि यहां पे लिखा हुआ है, it was the revenue and finance ministry and department of the Mughal empire. Mughal empire के अंदर रेवेन्यू और फाइनेंस की पूरी जिम्मेदारी इस डिपार्टमेंट या इन मिनिस्टर के पास में होती थी, जिन्हें दीवाने कुल कहा जाता था। तमाम रेवेन्यू कलेक्शन और रेवेन्यू कलेक्शन करने वाले सेंट्रल ऑफिसर्स की सैलरीज, सारी जिम्मेदारी इस डिपार्टमेंट की होती थी। Now this department was further followed by Mir Bakshi, a very important position in the Mughal administration because he was the in charge of the entire military department. देखिए, पुराने वक्त में मेडाइवल या एंशिएंट टाइम्स में फौज ही बेसिस होती थी किसी भी एम्पायर के एग्जिस्टेंस का, और फौज को चलाने वाला ऑफिसर या फौज को चलाने की जिम्मेदारी एक बहुत इंपॉर्टेंट जिम्मेदारी होती थी, और जो डिपार्टमेंट इस जिम्मेदारी को निभाता था वो मिनिस्टर कहलाता था मीर बख्शी, जो कि मिलिट्री डिपार्टमेंट के सारे फंक्शन, मिलिट्री डिपार्टमेंट की सैलरी डिस्ट्रीब्यूशन और मिलिट्री डिपार्टमेंट के तमाम रिक्रूटमेंट को सुपरवाइज करता था। ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। साथ ही साथ कोई मिलिट्री एक्सपीडिशन होता था तो मिलिट्री एक्सपीडिशन भी इन्हें ही प्लान करना होता था, या इवन किसी एम्परर के छोटे-मोटे हंटिंग एक्सपीडिशंस भी होते थे जहां वो शिकार पे जाते थे, वो भी मीर बख्शी या उनके द्वारा अपॉइंट किए गए सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स को देखना होता था। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट विभाग होता था मुगल एम्पायर का मीर बख्शी।
And followed by Mir Saman. Mir Saman was the in charge officer of in charge minister of the royal factories. Mughal दौर में बहुत सारे कारखाने होते थे जहां पे बहुत सारे बहुत सारे तरीके के कमोडिटीज का प्रोडक्शन होता था, जैसे कि वेपन्स का प्रोडक्शन, वेपन्स में भी कई तरीके के वेपन्स का प्रोडक्शन, फायर आर्म्स का प्रोडक्शन, सॉर्ड्स का प्रोडक्शन और घोड़े के लिए यूज किए जाने वाले इक्विपमेंट्स का प्रोडक्शन, साथ ही साथ नॉन मिलिट्री कमोडिटीज का प्रोडक्शन। ये जितने भी अलग-अलग तरीके के प्रोडक्शन होते थे रॉयल फैक्ट्रीज में, जो कि आर्मी या फिर एम्परर या उनके सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स के लिए किए जाते थे, ऐसे सारी फैक्ट्रीज का और सारी कमोडिटीज के प्रोडक्शन का इंचार्ज ऑफिसर मीर सामान होता था, फॉलोड बाय सदर उस सारद। Sadr us Sarad was the head of religious department. ये निगहबानी करते थे, ये निगरानी करते थे कि रूलर रूल करते वक्त कुछ ऐसा तो नहीं कर रहा है which is seriously bypassing the Islamic law. और यही अथॉरिटी और इसी जिम्मेदारी के साथ this Sadr us Sarad was the head of religious department, followed by Qazi ul Quzzat, that was the head of judiciary. Qazi ul Quzzat जो जुडिशियरी का हेड होता था। देखिए, जुडिशियरी में दो तरह के मामले होते थे, एक सिविल और एक नॉन सिविल, या जिसको हम दीवानी मामले भी बोलते हैं। तो एक सिविल और एक क्रिमिनल मामले होते। क्रिमिनल मामलों की सजा जनरली स्टेट के द्वारा बनाए गए लॉ के हिसाब से दी जाती थी, लेकिन सिविल मामलों में यह देखा जाता था कि फरियादी कौन से रिलीजन के हैं और उनके रिलीजन को ध्यान में रखते हुए कोई डिसीजन दिया जाता था। क्रिमिनल मामलों में ज्यादातर राज्य के या मुगल एम्पायर के बनाए हुए कानून के हिसाब से सजाएं दी जाती थी। तो ये सारे काम काजी उल कुज़्ज़त के होते थे, जो कि सेंट्रल लेवल पे जुडिशरी के एक बहुत बड़े ऑफिसर होते थे, मिनिस्टर होते थे। Now we come to the provincial administration. ये तो रही बात सेंट्रल गवर्नमेंट के बड़े मिनिस्टर्स की। अब बात करते हैं कि प्रोविंसेस किस तरह से चलती थी। तो हम ये देखते हैं कि प्रोविंसेस, जैसे कि हमने बात करी थी कि प्रोविंसेस को सूबा भी कहा गया था, इस सूबे का गवर्निंग करते थे फौज सूबेदार, who were assisted by Diwan and Bakshi.
अब हम देखें इनके फंक्शंस क्या होते थे, तो सूबेदार वाज द अल्टीमेट अथॉरिटी, जो जिनके जिम्मे में पूरा सूबा होता था। इन्हें पूरे सूबे की सारी चीजों का और सारे डिपार्टमेंट्स का ध्यान रखना होता था। Now he was followed by Diwan and Bakshi. अभी हमने पिछले स्लाइड में देखा था मीर बख्शी जो कि मिलिट्री डिपार्टमेंट के हेड थे। यहां पे भी बख्शी का काम कुछ ऐसा ही था, बस फर्क ये था कि अब ये प्रोविंशियल लेवल पर वहां की फोर्सेस का सुपरविजन करते थे, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मीर बख्शी सेंट्रल लेवल पे करते थे। And this was the Diwan, he was revenue collecting officer. दीवान का काम होता था सूबे में जितना भी रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा है उसका सुपरविजन करना, अपने सबॉर्डिनेशन में जो ऑफिसर्स रेवेन्यू कलेक्शन कर रहे हैं उनका सुपरविजन करना। उसके बाद हम आते हैं लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर। जैसे कि हमने देखा था कि सूबास वेर फर्दर सबडिवाइडेड इन सरकार, तो यहां पर अगले एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट को, यानी कि सूबे से छोटे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट को सुपरवाइज या उसको गवर्न करते थे फौजदार, जिनकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकार के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की होती थी। अगर इन सरकारों के अंदर से कोई व्यापारी निकल रहे हैं तो उनकी रक्षा करने की होती थी। अगर कहीं कोई क्राइम हो गया है तो क्रिमिनल्स को पकड़ने की होती थी। तो they were like police officers, they were supported by Amal Guzars. Again they were the revenue officers at sarkar level, they were the revenue officers at sarkar level. सूबे से छोटा डिवीजन यानी कि सरकार, और डिवीजन लेवल पे रेवेन्यू ऑफिसर अमाल गुजार, डिवीजन लेवल पे लॉ एंड ऑर्डर के ऑफिसर फौजदार। नाउ दिस सरकार was further subdivided in parganas. Parganas में शिकदर लॉ एनफोर्समेंट का काम करते थे, जो कि फौजदार के अंडर में रह के काम करते थे, and Amil were the revenue collectors, जो कि अमाल गुजार के अंडर में रह के छोटे लेवल पर रेवेन्यू कलेक्शन का काम करते थे। यानी कि किस लेवल पे? परगना लेवल पर, यानी कि प्रेजेंट डे कंपेयर करें तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। And these were further subdivided in village administration, जिसके हेडमैन चौधरी मुकादम कहलाते थे। तहसील और उससे छोटे विलेजेस के एडमिनिस्ट्रेशन को चौधरी या चौधरी मुकादम या सिंपली मुकादम नाम के ऑफिसर्स करते थे।
और इन चौधरी और मुकादमों को असिस्ट करते थे एडमिनिस्ट्रेशन की सबसे छोटी पोस्ट जिसे पटवारी कहा जाता था। बेसिकली पटवारी जो कि गांव-गांव जाकर लैंड रिकॉर्ड्स रखते थे, जमीनों की नपती करते थे और जमीनों का रिकॉर्ड रखते थे। तो इस तरह से सबसे छोटे लेवल पे विलेज लेवल पे पटवारी, उससे ऊंचे लेवल पे विलेज और तहसील लेवल पे चौधरी मुकादम, उनसे ऊपर शिकदर आमिल, उनसे ऊपर फौजदार अमाल गुजार और उनसे ऊपर दीवान और बख्शी। इस तरह हम देखते हैं कि दो प्राइमरी काम होते थे एडमिनिस्ट्रेशन में, एक लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना और दूसरा रेवेन्यू कलेक्शन करना। और इस तरह से मुगल्स ने अपने बहुत बड़े एम्पायर को मैनेज करने की कोशिश करी थी, जिसमें वो बहुत हद तक कामयाब रहे थे। इस तरह के एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम्स इसीलिए पढ़े जाते हैं हिस्ट्री में, ताकि हम एंशिएंट टाइम्स में क्रिएट हुए बहुत बड़े एम्पायर्स की एडमिनिस्ट्रेटिव व्यवस्था को समझ के उससे कुछ सीख हासिल कर सके और अगर उसमें कुछ पॉजिटिव हो तो आज के एडमिनिस्ट्रेशन में उसको अप्लाई कर सके। अगर आप इन एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम्स को जो मौर्यन पीरियड मौर्यन पीरियड से लेके मुगल पीरियड तक चले आए, जहां पर कि बहुत बड़े-बड़े एम्पायर्स का क्रिएशन हुआ, वहां आप उन एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम्स को अगर स्टडी करेंगे तो पाएंगे कि आज जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम्स है वो बहुत कुछ इन्हीं एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के द्वारा किस थ्रू डिराइव किए गए, और इसीलिए हम इन एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम्स को पढ़ते हैं। एक बार हम वापस देख लेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम किस तरह से डिजाइन किए गए थे। सबसे पहले मुगल एम्पायर एक बहुत बड़ा नेशन था। कितना बड़ा नेशन था वो आगे हम डिस्कस करेंगे। It was further subdivided in सूबा, जिसे हम स्टेट से कंपेयर करते हैं। सूबा फर्दर सब डिवाइडेड इन सरकार, जिसे हम डिवीजन से कंपेयर करते हैं। सरकार फर्दर सब डिवाइडेड इन परगना, जिसे हम डिस्ट्रिक्ट से कंपेयर करते हैं। परगना फर्दर सब डिवाइडेड इन महल, जिसे हम तहसील से कंपेयर करते हैं। And tehsils further sub divided in villages. फिर हमने सेंट्रल गवर्नमेंट की इंपॉर्टेंट पोजीशंस देखी थी। कौन कौन सी देखी थी? द एम्परर, जिसे हमने कहा है absolute authority over every law, he was the law by himself. वजीर, जो कि एक रूलर का राइट हैंड और उसका चीफ एडवाइजर होता था और उसके बिहाफ पे सारे डिपार्टमेंट्स को सुपरवाइज करता था। इस वजीर को ये पावर थी कि किसी भी डिपार्टमेंट के हेड को तलब करके उससे सवाल जवाब कर सकता था। फॉलोड बाय दीवान ए कुल, Very important department revenue collection and finance ministry, यहीं से वो सारा पैसा आता था जिसके दम पे फौज बनती थी। और इसी फौज का सुपरवाइजर, इसी फौज का चीफ मिनिस्टर ऑफिसर होता था Mir Bakshi, who was the in charge of military department, followed by Mir Saman, royal factories का इंचार्ज। सद्र उस सारद, क्योंकि इस्लामिक लॉ का भी इंपॉर्टेंस था, उसको बाईपास करना भी अच्छा नहीं माना जाता था मुगल एम्पायर में, इसीलिए एक पोस्ट रखी हुई थी रिलीजियस डिपार्टमेंट के हेड के लिए, एंड फॉलोड बाय काजी, यानी कि चीफ ऑफ जुडिशियरी। फिर हमने देखा था प्रोविंशियल गवर्नमेंट, क्योंकि एम्पायर को फर्दर सब डिवाइड किया गया है प्रोविंसेस में, तो प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन कैसा होगा, यहां पे दो इंपॉर्टेंट ऑफिसर हमें दिखाई देते हैं, दीवान और बख्शी। दीवान रेवेन्यू डिपार्टमेंट को संभालते थे और बख्शी प्रोविंशियल लेवल पे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेनेंस का काम करेंगे। फॉलोड बाय सरकार, जहां पे फौजदार लॉ एंड ऑर्डर मेंटेनेंस का काम करेंगे, अमाल गुजार रेवेन्यू कलेक्शन का काम करेंगे। फॉलोड बाय परगना, जहां पे शिकदर लॉ एंड ऑर्डर मैनेज करने का काम करेंगे और आमिल रेवेन्यू कलेक्शन का काम करेंगे। Followed by tehsil and village administration, जहां पे चौधरी मुकादम पटवारियों की मदद से ना सिर्फ लैंड रिकॉर्ड रखेंगे बल्कि रेवेन्यू कलेक्शन भी करेंगे। तो इस तरह से mughal administration को समझने के बाद अब हम ये देखेंगे कि इस एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने वाले ऑफिसर्स क्या कहलाते थे। तो वो सारे ऑफिसर्स जो इस एडमिनिस्ट्रेशन को चलाते थे वो कहलाते थे मनसबदार। और इसी पूरे सिस्टम को, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम नहीं, इस एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को चलाने वाले ऑफिसर्स के सिस्टम को मनसबदारी सिस्टम कहा जाता था। आराम से समझते हैं कि मनसबदारी क्या होता था। सबसे पहला important point, the word mansabdari was derived from the Arabic word mansab which meant a rank. mansab का लिटरल मीनिंग होता था एक पद या एक रैंक। अब ये जो रैंक होती थी ये कैसी होती थी, इसके क्या बायलॉज होते थे, वो एक एक करके हम डिस्क्राइब करेंगे, हम समझेंगे एक एक करके सबको। यहां पे सबसे पहले हम सबसे लास्ट पॉइंट को समझेंगे तो फिर बाकी के पॉइंट्स को समझना आसान हो जाएगा। लास्ट पॉइंट ये कहता है ranks started from 10 but practically from 20 up to 7000 और मोर।
क्या मायने हैं इसके? सबसे पहली बात तो ये कि मनसबदारी सिस्टम एक रैंकिंग सिस्टम था और रैंक्स फिक्स्ड होती, आप जानते हैं, आप आर्मी, नेवी या एयरफोर्स ज्वाइन करेंगे तो आप लेफ्टिनेंट, फ्लाइंग ऑफिसर या सब लेफ्टिनेंट बनेंगे और स्टेप बाय स्टेप आपकी रैंक ऊपर हो जाएगी। कुछ वक्त तक तो टाइम स्केल से आपका प्रमोशन होगा और कुछ वक्त के बाद में परफॉर्मेंस के ऊपर बेस्ड होके आपका प्रमोशन होगा। उसी तरह से मुगल्स ने अपने पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव और मिलिट्री सिस्टम को चलाने के लिए कुछ रैंक्स तय करी थी, लेकिन इन रैंक्स को लेफ्टिनेंट, कैप्टन, मेजर या लेफ्टिनेंट कर्नल के नाम से नहीं जाना जाता था, इन्हें नंबर्स में जाना जाता। जिस तरह अगर मैं आर्मी से कंपेयर करके आपको समझाऊं तो हम बोलते हैं कि सबसे छोटी रैंक किसी कमीशन्ड ऑफिसर की क्या होती है, वो होती है लेफ्टिनेंट। उसी तरह से mughal administration की सबसे छोटी रैंक उसे दस का मनसबदार कहा जाता था। उसे लेफ्टिनेंट या सब लेफ्टिनेंट या फ्लाइंग ऑफिसर नहीं कहा जाता था, उसे दस का मनसबदार कहा जाता था। तो यहां से मुगल रैंक्स शुरू होती थी। जब कोई ऑर्डिनरी इंसान mughal administration का हिस्सा बनता था तो उसकी शुरुआत यहां से होती थी। लेकिन प्रैक्टिकली, आइडियली किताबों के हिसाब से दस से रैंक शुरू होती थी, but to be practical ranks बीस से शुरू हो जाती थी। दस बहुत ही छोटी रैंक होती थी। और जैसे कि हम जानते हैं कि पहले इंडियन आर्मी में सेकंड लेफ्टिनेंट की रैंक भी हुआ करती थी, जो ग्रेजुअली खत्म हो गई, उसकी जरूरत महसूस नहीं हुई फौज को, और अब सीधे लेफ्टिनेंट से शुरुआत होती है। उसी तरह से शुरुआत में दस की मनसबदारी होती थी मुगल दौर में, लेकिन बाद में ये इतनी इंप्रैक्टिकल थी कि इसको नहीं दिया जाता था, सीधे बीस का मनसबदार बनाया जाता था। जब आप बीस के मनसबदार होते थे तो बीस से बढ़ते थे, यानी कि आपकी, आप बीस के मनसबदार बन गए, अब आपका अगला प्रमोशन होगा चालीस का मनसबदार, उसके बाद अगला प्रमोशन होगा साठ यानी सिक्सटी का मनसबदार, फिर एट्टी का मनसबदार, और फिर होंगे आप हंड्रेड के मनसबदार। आपकी रैंक बहुत बढ़ गई, आप सौ के मनसबदार बन गए। जैसे ही आप सौ के मनसबदार बनोगे आपकी रैंक अब हंड्रेड्स में बढ़ेगी, यानी सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ और पांच सौ। जैसे ही आप पांच सौ के मनसबदार बने, अब आपकी रैंक्स पांच सौ में बढ़ेगी, यानी पांच सौ, हजार, पंद्रह सौ, दो हजार, ढाई हजार, तीन, साढ़े तीन, चार हजार। जैसे ही आप चार हजार पे पहुंचोगे अब आपकी रैंक हजार में आगे बढ़ेगी, यानी कि पांच हजार, छह हजार, सात हजार एंड सो ऑन। इस तरह से मनसबदारी की रैंक्स तय होती थी। बीस की पांच रैंक, ट्वेंटी, फोर्टी, सिक्सटी, एटी और हंड्रेड। हंड्रेड के बाद फिर आप पांच बार आगे बढ़ोगे एंड सो ऑन। फाइव हंड्रेड के बाद फाइव हंड्रेड से आगे बढ़ोगे। तो जब mughal administration में देखा जाता था, किसी से उसकी रैंक पूछी जाती थी तो वो क्या बोलता होगा? वो बोलता होगा मैं सौ का मनसबदार हूं। कोई बोलता होगा मैं पांच सौ का मनसबदार हूं, कोई पंद्रह सौ का मनसबदार, कोई पांच हजार का मनसबदार। जिसके मनसबदारी की डिजिट जितनी बड़ी उसकी रैंक उतनी बड़ी। तो मुझे लगता है कि अब आपको ये रैंकिंग सिस्टम की रैंक समझ में आ गई है। ये रैंक नामों से नहीं है, ये रैंक नंबर्स से है, और ये रैंक नंबर्स से भी किसी खास कारण से है। वो कारण हम देखेंगे। पहले कैटेगराइजेशन देख लेते मनसबदारी का। मनसबदारों को तीन पार्ट्स में डिवाइड करके देखा जाता है। पहला आमिर उल उमरा, दूसरा आमिर अल कबीर और तीसरा आमिर। यहां पे बहुत सिंपल कैटेगराइजेशन है ये। जिन मनसबदारों की रैंक पांच हजार या उससे ज्यादा होगी वो आमिर उल उमरा कहलाएंगे। जिन मनसबदारों की रैंक एक हजार से पांच हजार के बीच में होगी वो आमिर अल कबीर कहलाएंगे, और इससे नीचे की पोजीशन वाले मनसबदार सिंपली आमिर कहलाते थे। तो ये तो कैटेगराइजेशन इनकी रैंक के बेसिस पे किया गया था, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट डिवीजन या एक बहुत इंपॉर्टेंट दो टर्म्स हम देखते हैं मनसबदारी में। ये टर्म्स है जात और सवार। These were also categorized into जात एंड सवार। ये क्या होता था जात और सवार? बहुत इजी है, सिंपल वर्ड्स में जात वाज द ओरिजिनल रैंक। जात जो होती थी, जैसे कोई पांच हजार का मनसबदार है तो उसकी जात पांच हजार की हो ही गई, ये तो तय हो गया। लेकिन कुछ मनसबदार ऐसे होते थे जिनको मिलिट्री सर्विस देना भी मैंडेटरी होता था, और इसीलिए उन, उन मनसबदारों को ट्रूप्स मेंटेन करके रखने होते थे। कितने ट्रूप्स मेंटेन करके रखने होंगे ये डिपेंड करता था कि उनकी रैंक कितनी है। अगर सपोज कोई मनसबदार पांच हजार का है, इसका मतलब था कि उसको 5000 men strong cavalry troops maintain करके रखने होंगे। इन कैवलरी ट्रूप्स की मदद से उसे जो भी जिम्मेदारी दी जाएगी, चाहे उसे सूबे की जिम्मेदारी दी जाए, सरकार की जिम्मेदारी दी जाए या परगना की जिम्मेदारी दी जाए, उसको इन पांच हजार घुड़सवारों की मदद से, कैवलरी ट्रूप्स की मदद से वहां पे लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है। ये ऑब्जेक्टिव, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी अगर किसी मनसबदार को जात के साथ साथ सवार का ओहदा भी दिया गया। सारे मनसबदार सवार नहीं होते थे, बहुत सारे मनसबदार ऐसे होते थे जो कि मिलिट्री सर्विसेज नहीं देते थे या नहीं दे सकते थे क्योंकि वो ट्रेंड नहीं होते थे, लेकिन किसी और गुण के कारण उनको ऊंची रैंक दी जाती थी मुगल दरबार में। तो ऐसे मनसबदार सिर्फ जात के मनसबदार होते थे, या यूं हम कहें कि सिर्फ नाम के मनसबदार होते थे, जात के मनसबदार होते थे। लेकिन ओरिजिनल मनसबदार, ट्रू मनसबदार वो होते थे जो जात के साथ साथ जात और सवार के भी मनसबदार होते थे। यानी कि अगर आप 5000 की जात और 5000 के सवार के मनसबदार हो तो आप सही मायने में मनसबदार हो। आप सिर्फ एक रैंक होल्ड करके नहीं बैठे हो, आप एक्चुअली ऑन ग्राउंड जाओगे, जो भी जिम्मेदारी चाहे सूबे की, सरकार की, परगना की आपको दी जाएगी, आपको उसको निभाना है। और जरूरत के वक्त अगर बादशाह कॉल करता है तो ये 5000 के ट्रूप्स भी आपको उसकी सर्विस में किसी मिलिट्री एक्सपीडिशन में अगर जरूरत लगी तो ले जाने होंगे। तो मनसबदार दो तीन तरह के होते थे, सिर्फ जात के मनसबदार और दूसरे जात और सवार के मनसबदार। तो सही मायनों में मनसबदार वो होते थे जो जात और सवार दोनों के मनसबदार होते थे। और यहां पर ये डिजिट, ये डिजिट से क्यों दिया था रैंकिंग सिस्टम? ये डिजिट से दिया ही इसीलिए था कि अगर आपकी 5000 या उससे ज्यादा की रैंक है तो आपको उतने ट्रूप्स रखने ही पड़ेंगे राजा को या बादशाह को असिस्ट करने के लिए, और इसीलिए सवार की मनसबदारी बहुत इंपॉर्टेंट होती थी। इसके बाद हम कुछ दूसरे फीचर्स देखेंगे मनसबदारी सिस्टम के। द सवार मनसबदार मेंटेन्ड कैवलरी ट्रूप्स, जैसे कि अभी हमने बात करी कि जितनी भी उनकी रैंक है, जितने भी सवार का वो मनसबदार है, 5, 10, 7, 8 जितने भी है, उतने कैवलरी ट्रूप्स उसको मेंटेन करने होंगे। ये कैवलरी ट्रूप्स उसके लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में भी काम आएंगे और साथ ही साथ रूलर को असिस्ट करने किसी मिलिट्री एक्सपीडिशन में भी काम आएंगे। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है मनसबदारी सिस्टम का, इट वॉज नॉन हेरेडिटरी। ऐसा नहीं था कि अगर किसी के फादर 5000 के मनसबदार है जात और सवार के, मान लेते अपन सपोज जात और सवार दोनों के मनसबदार है, 5000 की उनकी रैंक है, तो उनका बेटा उनकी डेथ के बाद सीधे 5000 का मनसबदार बन जाएगा, ऐसा नहीं होता था। ऐसा जनरली नहीं हो सकता था कि कोई लेफ्टिनेंट जनरल का बेटा उनकी डेथ के बाद या उनके रिटायरमेंट के बाद सीधे लेफ्टिनेंट जनरल बन जाए, ऐसा नहीं हो सकता। चाहे वो कितना ही अच्छा क्यों ना हो, उसकी शुरुआत लेफ्टिनेंट से ही होगी आज की तारीख में। उसी तरह से mughal administration में अगर कोई 5 या 10 हजार का भी मनसबदार है, उसका बेटा अपनी सर्विस शुरू कर रहा है तो उसको सर्विस शुरू करनी पड़ेगी कितने से, ये डिपेंड करता था रूलर के ऊपर।
अगर रूलर को लगता था कि ये बहुत ही बड़ी प्रेस्टिजियस फैमिली से है तो जनरली हजार के आसपास से उनकी शुरुआत होती थी। और अगर रूलर को लगता था कि ये ऑर्डिनरी फैमिली से है तो उनकी शुरुआत बीस से भी हो सकती थी, है ना। अब आप सोचोगे कि यार यहाँ पे तो फिर लेफ्टिनेंट जनरल का बेटा भले लेफ्टिनेंट जनरल ना सही, लेकिन मेजर से तो शुरू हुआ। तो यही तो फर्क है डेमोक्रेसी में और मोनार्की में कि वहां पे रूलर को जो सही लगता था वो कर देता था। पर आइडियली कोई भी नया रिक्रूट एडमिनिस्ट्रेशन में लोअर रैंक्स से ही शुरू करता था। जितना प्रेस्टिजियस उसकी फैमिली होती थी उतनी ऊपर की रैंक से उसकी शुरुआत होती थी। जो रॉयल फैमिली के मेंबर्स होते थे, जो शहजादे होते थे या अकबर के रिलेटिव्स के बच्चे होते थे, क्लोज रिलेटिव्स के बेटे होते थे, उनको हमेशा हजार से ऊपर ही रैंक्स दी जाती थी। तो इस तरह से वैसे तो ये नॉन हेरिडिटरी था रॉयल फैमिली के लड़कों को छोड़ के, बाकी सबके लिए नॉन हेरिडिटरी था। और इवन अगर रॉयल फैमिली के लड़के भी मनसबदार बनते थे तो इमीडिएटली सात आठ हजार के नहीं बन जाते थे, ग्रेजुअली आगे बढ़ते थे। Now the promotions and demotions were given in mansabdari system based on the performance. ये बहुत एक इंटरेस्टिंग फीचर है मनसबदारी सिस्टम का कि मनसबदारी सिस्टम एक इंसेंटिव बेस्ड सिस्टम था, यानी कि जैसा आप परफॉर्म करोगे वैसा आपको रिजल्ट मिलेगा। अगर आप बहुत अच्छा परफॉर्म करोगे तो आपका प्रमोशन होगा। आप दो हज़ार से पांच हज़ार के मनसबदार बनाए जा सकते हो, लेकिन अगर बुरा परफॉर्मेंस होगा तो पांच हज़ार से तीन हज़ार के भी बनाए जा सकते थे। तो जनरली हम डिमोशंस नहीं देखते हैं एडमिनिस्ट्रेशन में, लेकिन यहां पे ये नॉन हेरिडिटरी होने के साथ साथ इंसेंटिव बेस्ड भी था। तो इसी के साथ हमने मनसबदार मनसबदारी सिस्टम के सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स को देखा। ये एक अरबिक वर्ड मनसब से बना है जिसका मतलब होता है रैंक। दूसरा, हमने इसकी रैंक्स देखी कि इसकी रैंक्स नंबर्स पे बेस्ड थी, जो आइडियली दस की मनसबदारी से शुरू होती थी, लेकिन आने वाले वक्त में बीस से शुरू होती थी। बीस का मनसबदार बीस से बढ़ता था सौ तक, सौ पर पहुंच के सौ से बढ़ता था पांच सौ तक, पांच सौ पर पहुंच के पांच सौ से बढ़ता था चार हजार तक, और चार हजार पे पहुंच के हजार से बढ़ता था, फिर जहां तक भी वो बढ़ता था। और हमने इसमें यह भी देखा कि मनसबदारी सिस्टम में जात और सवार का भी इंपॉर्टेंस था।
जात जो कि दिखाता था कि उसकी ओरिजिनल रैंक क्या है, लेकिन सवार ये दिखाता था कि वो कितना इंपॉर्टेंस रखता है। जात सिर्फ ये बताता था कि वो नाम का मनसबदार है, कितनी उसकी रैंक है, लेकिन सवार उसके काम को भी बताता था कि क्या ये प्रैक्टिकली कोई मनसबदारी कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्या इसको प्रैक्टिकली कोई इलाका दिया है कि नहीं दिया है गवर्न करने के लिए। इस तरह मनसबदारी सिस्टम को समझने के बाद अब हम आगे बढ़ेंगे और शुरू करेंगे आज के उन दो मेजर कैरेक्टर्स को स्टडी करना, जिनमें से पहला कैरेक्टर है aurangzeb, जिन्हें बादशाह आलमगीर aurangzeb भी कहा जाता था। जैसे कि और आलमगीर इनका टाइटल था जो इन्होंने एज्यूम किया था रूलर बनने के बाद। हमने पिछले चैप्टर में बात करी थी कि aurangzeb ने अपने भाइयों को मार के और अपने फादर को हाउस अरेस्ट में डालकर थ्रोन ऑक्यूपाई करी थी। ऐसा पहली बार हो रहा था mughal administration में कि किसी रूलर की डेथ से पहले ही उसका बेटा रूलर बन चुका था। हमेशा ये हुआ कि कोई मुगल एम्परर की डेथ हुई और उसके बाद उसका बेटा रूलर बनता है, लेकिन ये पहली बार होता है कि शाहजहां जिंदा था, वो जीवित था और उसके जीवित रहते ही उसका बेटा aurangzeb रूलर बन जाता है, अपने फादर को हाउस अरेस्ट में डाल के और अपने दो भाइयों का असैसिनेशन करके। कौन-कौन से भाई थे वो? एक दारा शिकोह और दूसरा मुराद बख्श। दोनों ही aurangzeb के बड़े भाई थे जिनका aurangzeb ने असैसिनेशन किया था। And this Aurangzeb is also called as the last of the great Mughals. Akbar, Jahangir, Shahjahan और aurangzeb, इन चार मुगल रूलर्स को ग्रेट मुगल्स कहा जाता है, महान मुगल्स कहा जाता है, क्योंकि इन्हीं के दौर में Mughal empire was either expanding और इट एट इट्स पीक, या तो वो अपने पीक पे था या वो एक्सपैंड कर रहा था। अकबर के पहले मुगल एम्पायर स्ट्रगल कर रहा था, हमने देखा था 1526 से लेके 1556 के बीच में क्या होता है, बहुत ही आ, एक जिसको हम कहते हैं अनस्टेबल सिचुएशन थी पॉलिटिकली मुगल्स की। वहीं हम aurangzeb के बाद देखेंगे कि एक बार फिर मुगल्स का डिटीरियोरेशन शुरू होता है, एक बार फिर मुगल्स का डिक्लाइन शुरू होता है और बड़ी रैपिडली और बड़ा ड्रास्टिकली डिक्लाइन होता है मुगल्स का। लेकिन ये आखिरी ग्रेट मुगल रूलर हैं और इसीलिए इनके अचीवमेंट्स और इनके दौर में होने वाली इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज को और इवेंट्स को हम जानेंगे। तो आइए एक एक करके बात करते हैं इनके बारे में। सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पॉइंट, Although he inducted many Hindus in his administration, but he abandoned the policy of religious tolerance. He abandoned the policy of religious tolerance, known to have destroyed many temples, forced con- conversion attempts, reimposing jizya on jizya tax on non-Muslim population. बहुत सारे आरोप aurangzeb के ऊपर इतिहास में लगाए जाते हैं। aurangzeb एक बहुत कंट्रोवर्शियल रूलर है। बहुत सारे स्कॉलर्स अलग-अलग एविडेंसेस को प्रोड्यूस करके aurangzeb के बारे में अलग-अलग राय रखते हैं। बहुत सारे मॉडर्न स्कॉलर्स ये मानते हैं कि aurangzeb was a religious bigot, ये एक दकियानूसी इंसान था, ये एक फैनेटिक इंसान था, कट्टर था और अपने रिलीजन को फोर्सफुली स्प्रेड करना चाहता था और इस प्रोसेस में इसने नॉन मुस्लिम आबादी के ऊपर बहुत से अत्याचार किए। वहीं बहुत सारे ऐसे हिस्टोरियंस हैं जो बहुत सारे एविडेंसेस प्रोड्यूस करते हैं और उन एविडेंसेस के बेसिस पे वो ये बताना चाहते हैं, ये प्रूव करना चाहते हैं कि aurangzeb उतना फैनेटिक भी नहीं था जितना उसको प्रेजेंट किया जाता है। aurangzeb का फैनेटिसिज्म उसकी पॉलिटिक्स का एक हिस्सा था। जनरली जब भी हिस्ट्री में इस तरह की बात होती है कि क्या ये बहुत फैनेटिक था या ये लिबरल था, तो अक्सर ये देखा जाता है कि सच इसके बीच में कहीं होता है। People have tendencies to portray the historical characters in black और व्हाइट। हमारी टेंडेंसी होती है हम किसी कैरेक्टर को इतिहास के या तो ब्लैक बना देते हैं या व्हाइट बना देते हैं, लेकिन people, people are not black and white always, they have shades of grey. सच्चाई उन अपोजिट थिंग्स के कहीं बीच में होती है। aurangzeb के बारे में भी हम यही कंक्लूड कर सकते हैं कि जहां एक तरफ उसे बहुत हाईली फैनेटिक कहा जाता है, शायद वो भी पूरा सच नहीं है, या फिर जो उसे इस तरह प्रिटेंड करवाना चाहते हैं कि वो फैनेटिक नहीं था, वो भी सच नहीं है। सच तो ये है कि he was tending towards fanaticism. इसमें कोई शक नहीं है। aurangzeb की बहुत सारे एक्शंस ऐसे थे, ओवर्टली बहुत सारे एक्शंस ऐसे थे जिसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। इन्होंने मथुरा के अंदर टेंपल का डिस्ट्रक्शन किया जो कि एक फैक्ट है। काशी के अंदर टेंपल का डिस्ट्रक्शन किया जो कि एक फैक्ट है। अपने कई राइवल्स के इलाके में रेबेलियंस को क्रश करते वक्त इन्होंने कई टेम्पल्स को डिस्ट्रॉय किया जो कि एक फैक्ट है।
तो इससे इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन इस बात के भी कुछ एविडेंसेस हैं कि इन्होंने कुछ टेम्पल्स को डोनेशंस दिए और इनकी मदद से कुछ टेम्पल्स के कंस्ट्रक्शन भी हुए। ये बात मैं नहीं कह रहा, बहुत सारे अलग-अलग हिस्टोरियंस अपनी अपनी किताबों में इन बातों को लिखते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि सच्चाई ऑपोजिट्स के कहीं बीच में होती है, इसीलिए हम ये मानते हैं कि aurangzeb न बहुत अच्छा था न बहुत बुरा था, but he was tending towards little bit बुरा, कि बुरे की तरफ थोड़ा टेंड कर रहा था, बट एब्सोल्यूट बुरा भी शायद नहीं रहा होगा। हमें हिस्ट्री का स्टूडेंट होने के नाते चीजों को बहुत अनबायस्डली होकर देखना चाहिए, स्टडी करना चाहिए, और वैसा ही हम आज भी करेंगे। तो ये सारी जो, अ, एलिगेशंस इनके ऊपर लगे हैं, इसमें डेफिनेटली कुछ सच्चाई है, लेकिन aurangzeb के पॉलिटिकल अचीवमेंट से इनकार नहीं किया जा सकता, इनके मिलिट्री अचीवमेंट से इनकार नहीं किया जा सकता। aurangzeb के दौर में जितना बड़ा एक्सपेंशन मुगल्स का था उससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। और उसी aurangzeb, उसी रिलीजियसली फैनेटिक aurangzeb के दौर में सबसे ज्यादा नंबर्स में हिंदू ऑफिसर्स का अपॉइंटमेंट, उससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। इसीलिए मैंने कहा कि चीजें ब्लैक एंड व्हाइट नहीं है, they are tending towards grey या they are having shades of grey. Aurangzeb का सुप्रीम कमांडर लंबे वक्त तक कौन रहा था? aurangzeb का सुप्रीम कमांडर मिर्जा राजा जयसिंह रहे थे, जो कि एक राजपूत कमांडर थे, और aurangzeb इनकी एडवाइसेस को बहुत ज्यादा मानता था। खैर आगे बढ़ते हैं, इनकी पॉलिटिकल कॉन्क्वेस्ट के बारे में बात करते हैं। इससे पहले एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट था जो मैं अंडरलाइन कर देना चाहता हूं। ही रीइम्पोज्ड जजिया टैक्स ऑन नॉन मुस्लिम्स। इन्होंने नॉन मुस्लिम्स यानी कि Hindu, primarily majority of the population was Hindu, तो इन्होंने नॉन मुस्लिम्स के ऊपर, हिंदू और दूसरे नॉन मुस्लिम्स के ऊपर जजिया टैक्स को रीइम्पोज कर दिया था। अकबर जिन्होंने जजिया टैक्स को हटा दिया था, aurangzeb के दौर में इसको रीइम्पोज किया गया था प्रॉपरली 1679 के बाद में। अब ये जजिया टैक्स जो लिया जाता था इसमें बहुत सारे लोगों को एग्जेम्प्ट किया जाता था, ये अपने हमें ध्यान रखना पड़ेगा। As a matter of fact ब्राह्मण से जजिया नहीं लिया जाता था। अगर कोई हैंडीकैप्ड होता था तो उससे जजिया नहीं लिया जाता था। अगर कोई भिखारियों जैसे होते थे, भिक्षा मांगने वाले, तो उनसे जजिया नहीं लिया जाता था। अगर कोई ऐसे लोग होते थे, छोटे बच्चे जो ऑर्फन हो चुके हैं, बड़े होने के बाद उनसे जब तक वो किसी की सर्विस में नहीं आ जाते, लाइवलीहुड अर्न नहीं करते, तब तक उनसे जजिया नहीं लिया जाता था। या जो लोग पागल से हो जाते थे उनसे भी जजिया नहीं लिया जाता था, उनके नाम पे जजिया नहीं लिया जाता था। इनके अलावा हर इंडिविजुअल को जजिया देना होता था। जजिया टैक्स के रेट्स भी अलग थे, ये भी डिपेंड करता था कि किसकी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी है।
गरीब लोगों को, मिडिल क्लास को और हायर क्लास को, इन तीन क्लासेस में डिवाइड करके जजिया लिया जाता था। तो इस तरह से जजिया टैक्स लिया जाता था, उसके बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन होते थे। और मुस्लिम्स के ऊपर इन्होंने ज़कात टैक्स को भी इम्पोज किया था, जो कि एक चैरिटी टैक्स होता था, जो मुस्लिम्स के लिए ऑब्लिगेशन होता था कि उन्हें देना ही होगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान रखें आप। इसके बाद हम बात करेंगे इनके पॉलिटिकल कॉन्क्वेस्ट की। इनका एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था कॉन्क्वेस्ट ऑफ डेक्कन। aurangzeb ने मुगल एम्पायर को फार इनटू डेक्कन फैला दिया था by defeating Adil Shahi and Qutb Shahi dynasties. Bahmani सल्तनत वाले चैप्टर में हमने बात करी थी और देखा था कि किस तरह से बहमनी एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन होता है और अलग-अलग सल्तनतें कायम होती है। Nizam Shahi of Ahmednagar in Maharashtra, Imad Shahi of Berar in Maharashtra, Qutb Shahi of Golconda in present day Telangana, Adil Shahi of Bijapur and Barid Shahi of Bidar. Over the period of time इसमें इमाद शाही और जिसे हम बरीद शाही कहते हैं ये खत्म हो जाती है और रह जाती है आदिल शाही सल्तनत कर्नाटक के रीजन में, अहमद, अ, निजाम शाही सल्तनत अहमदनगर यानी कि वेस्टर्न महाराष्ट्र के रीजन में, इमाद शाही बरार के रीजन में और कुतुब शाही तेलंगाना के रीजन में, जिसमें से निजाम शाही का कॉन्क्वेस्ट शाहजहां के दौर में ही हो चुका होता है, यानी कि वेस्टर्न महाराष्ट्र का इलाका। इसी वेस्टर्न महाराष्ट्र के इलाके को निजाम शाही सल्तनत से जीतकर उस वक्त आदिल शाही सल्तनत के साथ ट्रीटी करके मुगलों ने वो इलाका आदिल शाही सल्तनत को दे दिया था। तो अब डेक्कन में दो ही बड़ी पावर बची थी, क्योंकि निजाम शाही भी आदिल शाही सल्तनत में डिसॉल्व हो चुकी है। तो अब बची कौन सी? आदिल शाही सल्तनत, जो महाराष्ट्र के इलाकों से लेके कर्नाटक तक के इलाकों में फैली हुई थी, और कुतुब शाही सल्तनत जो फैली हुई थी प्रेजेंट डे आंध्र प्रदेश तेलंगाना के इलाकों में। और ये दोनों ही डायनेस्टीज, दोनों ही किंगडम बहुत रिच थे और इसी रिचनेस के ऊपर aurangzeb की नजर थी और इसीलिए वो डेक्कन में फर्दर और एक्सपेंशन करना चाहता था। वैसे तो दोनों आदिल शाही और कुतुब शाही मुगल्स के सबॉर्डिनेशन को एक्सेप्ट करते हैं नॉमिनली, लेकिन aurangzeb इनको एनेक्स करना चाहता था। इसीलिए 1686 और 1687 में aurangzeb इन दोनों के ऊपर हमला करके इन दोनों को कॉन्कर कर लेता है। इसी के साथ मुगल एम्पायर फार साउथ तक फैल जाता है। Aurangzeb is also known to have captured the regions of Balkh and Ladakh. Ladakh you are all very much familiar with, it's a new, uh, tourist destination in India. तो सभी जानते हैं लद्दाख के बारे में। ये लद्दाख तक के इलाके भी aurangzeb ने कैप्चर कर लिए थे। Kashmir, the Mughals already had Kashmir. Kashmir को मुगल्स के लिए पहली बार किसने कॉन्कर किया था? कमेंट बॉक्स में आप इसका आंसर लिख के बताना। और उसी कश्मीर से आगे बढ़ के aurangzeb ने लद्दाख तक के इलाके कॉन्कर कर लिए थे। And he also, also conquered this Balkh region which was in present day Afghanistan. Present day Afghanistan में ऑक्सस रिवर तक के इलाके aurangzeb जीत चुका था और इस तरह से मुगल एम्पायर का एक्सपेंशन इतना बड़ा हो गया था जितना बड़ा इससे पहले कभी भी नहीं था। इसी के साथ एक और पॉइंट हम देखेंगे, he maintained friendly relation with the French power. देखिए ये वो दौर था जबकि यूरोपियंस का भारत में आना शुरू हो गया था। 1498 में हमने देखा कि पोर्चुगीज आ चुके थे भारत। उन्होंने विजयनगर एम्पायर के रूलर के साथ ट्रीटी करके इंडिया के पॉलिटिक्स में भी इंटरफेयर करना शुरू कर दिया था। Followed by Portuguese, Dutch, English, French, Danish, बहुत सारी फॉरेन पावर्स आती है भारत में यहाँ के रॉ मटेरियल को सस्ते में हासिल करने के लिए। तो इसी प्रोसेस में जो बहुत सारी कंपनीज आ रही थी उस वक्त, उस वक्त वो भारत के लिए थ्रेट नहीं थी। aurangzeb को फ्रेंच पावर सही लगी और उसी ने फ्रेंच पावर को प्रेजेंट डे गुजरात के सूरत में अपने फोर्टिफिकेशंस और अपनी ट्रेड आउटपोस्ट बनाने की इजाजत दी थी, अपनी फैक्ट्रीज बनाने की इजाजत दी थी। लेकिन अंग्रेजों के एम्बिशन से aurangzeb परेशान था। 1686 में एक छोटे से नेवल बैटल में, 1695 में बॉम्बे के पास में एक बैटल में और 1702 में मद्रास के पास में एक लड़ाई में, इन तीन बार aurangzeb ने अंग्रेजों को डिफीट किया, इनके एम्बिशियस ट्रूप्स को मात दी और इनके एक्सपेंशन को चेक किया। aurangzeb जैसी कोई बड़ी इंडियन पैरामाउंट पावर के होते हुए अंग्रेज, फ्रेंच या किसी और फॉरेन पावर के लिए यह पॉसिबल नहीं था कि वो भारत में एक्सपेंशन कर सके। और इसीलिए हम देखते हैं कि चुटकियों में ये अंग्रेजों को डिफीट करते हैं, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार। तो इस तरह aurangzeb के एक रूलर के तौर पे बड़े अचीवमेंट्स थे।
उसने लालची फॉरेन पावर्स को आगे बढ़ने से इमीडिएटली चेक कर लिया, सेंस कर लिया कि उनके इरादे ठीक नहीं हैं। दूसरा, इन्होंने टेरिटोरियल एक्सपेंशन किया, जो कि किसी भी रूलर का कर्तव्य होता है कि वह अपने इलाके को ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ाए। उत्तर में अफगानिस्तान के पहाड़ों से लेके दक्षिण में कावेरी नदी तक अब मुगल एम्पायर फैल चुका था, और पश्चिम में बलूचिस्तान के पहाड़ों से लेके तो पूर्व में ब्रह्मपुत्र की नदी तक अब ये एम्पायर फैल चुका था। तो इस तरह से हम एक बार जरा देखते हैं नक्शे में कि ये एम्पायर कहां से कहां तक फैला हुआ था। जैसे मैंने आपको कहा, अफगानिस्तान के पहाड़ों के भी नॉर्थ में ये चले गए थे जब हम बल्ख की बात करते हैं। तो दिस एंटायर रीजन, लगभग वो सारा इलाका जो अभी नक्शे में दिखाई दे रहा है, ये aurangzeb के दौर में मुगल एम्पायर का हिस्सा बन चुका था। This entire region, present day Bangladesh भी इनका ही इलाका था, आसाम तक के इलाकों में ये फैल चुके थे। इधर डेक्कन में इनका फैलाव कर्नाटक तक के इलाके में हो गया था। तो ये this this was the expansion of Mughal empire during Aurangzeb. ये इतना बड़ा एम्पायर बन चुका था। But this empire had become so big, so large that it crumbled under its own weight. Unfortunately, ये एम्पायर इतना बड़ा बन गया था कि अब इसको चलाना आसान नहीं था। बहुत ही समझदारी के साथ इस एम्पायर को चलाना था। क्यों? क्योंकि इंडिया एक डाइवर्स कंट्री है। नॉर्थ में कश्मीर से लेके साउथ में कन्याकुमारी और वेस्ट में उस वक्त की अगर हम बात करें बलूचिस्तान से लेके आसाम तक, अलग-अलग तरह के लोग, अलग-अलग तरह की भाषा बोली, ट्रेडिशंस, कस्टम्स फॉलो करने वाले लोग, अलग-अलग मिजाज के लोग रहते हैं। और इन सभी लोगों को रूल करना, गवर्न करना, एडमिनिस्टर करना एक साथ एक लॉ के अंदर आसान नहीं था। अनफॉर्चुनेटली aurangzeb एक रूथलेस रूलर था। अनफॉर्चुनेटली aurangzeb ने अकबर की लिबरल पॉलिसीज को अबैंडन कर दिया। शायद ये अकबर की लिबरल पॉलिसीज ही थी जिसके कारण कि वो एक बड़ा एम्पायर बना पाया था और उसको दो तीन जनरेशंस तक कायम भी रख पाए थे मुगल्स।
aurangzeb ने इन्हीं लिबरल पॉलिसीज को अबैंडन करके मुगल एम्पायर को बहुत नुकसान पहुंचाया, और वो भी तब जब वो इतना फैल गया था, यानी कि अब इसको एडमिनिस्टर करना पहले से और ज्यादा मुश्किल था। ऐसे में aurangzeb ने चीजों को और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड बना दिया अपनी पॉलिसीज के द्वारा, और उसी का नुकसान आगे चल के मुगल्स को भुगतना पड़ा। आइए एक एक करके देखते हैं क्या उसकी पॉलिसीज, तो खैर हमने देख ली उसकी क्या पॉलिसीज थी। रिलीजियसली फैनेटिक था वो, कुछ टेम्पल्स का डिस्ट्रक्शन भी उसने करवाया, कहीं फोर्स्ड कन्वर्जन्स भी उसके ऑफिसर्स के द्वारा हुए, और जजिया जैसे टैक्स को इसने री इम्पोज कर दिया। हालांकि मैंने बताया था कि बहुत सारे लोग एग्जेम्प्टेड होते थे इस टैक्स से, लेकिन वो बहुत कम होते थे, ज्यादातर लोगों को तो जजिया देना पड़ता था। अब भारत के लोग जजिया नहीं देना चाहते थे, आदी नहीं थे अब जजिया देने के। और इसी के साथ साथ aurangzeb ने कॉमोडिटी टैक्स या सेल्स टैक्स भी हिंदुओं के ऊपर पांच परसेंट रख दिया था, मुस्लिम्स के ऊपर उसको घटा के टू पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया था। इन सारे उसके मेजर्स के चलते उसे फैनेटिक रूलर मान लिया जाता है, और इसीलिए उसके अगेंस्ट बहुत सारी बगावतें होती, बहुत सारे रेबेलियंस होते हैं। aurangzeb के अगेंस्ट होने वाले यही रेबेलियंस मुगल एम्पायर के डिक्लाइन का कारण बनते हैं। आइए एक एक करके उसके अगेंस्ट होने वाले रेबेलियन की बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जाट रेबेलियन की। जाट जो कि उत्तर भारत की एक वेल्दी एग्रेरियन कम्युनिटी थी, इनकी बड़ी मिलिट्री हिस्ट्री भी रही है, लेकिन मुगल पीरियड में ये लार्जली एक एग्रेरियन कम्युनिटी रही थी। ये पता कर पाना बहुत मुश्किल रहा है कि जाटों के रिबेलियन का प्राइमरी रीजन क्या था, लेकिन ऐसा माना जाता है कि aurangzeb के रूथलेस ऑफिसर्स के टैक्स कलेक्शन करने के तौर तरीकों से परेशान होके तिलपत नाम की जगह पर कुछ जाटों ने रिबेलियन कर दिया था। कुछ मुगल ऑफिसर्स को जो कि टैक्स कलेक्शन करने आए थे उनके गांव में, उन्हें घोड़े से नीचे उतारकर मार डाला था। As a result of which Aurangzeb ने अपने ट्रूप्स को ऑर्डर दिया जाटों के कई गांवों को बर्बाद कर देने का, और फिर मुगल ट्रूप्स ने काउंटर अटैक करके बहुत सारे जाट विलेजेस को डिस्ट्रॉय किया। As a result of which जाटों ने एक रिबेलियन कर दिया aurangzeb के against under the leadership of Gokla Jat. हालांकि गोकला जाट पकड़े गए, उन्हें मार दिया गया, लेकिन ये रिबेलियन खत्म नहीं हुआ। ये रिबेलियन उनके बेटे राजा राम जाट के लीडरशिप में आगे जारी रहा। बाद में वो भी पकड़े जाते हैं और मार दिए जाते हैं, लेकिन जाटों का रिबेलियन नहीं थमा। फाइनली aurangzeb की डेथ के बाद बदन सिंह नाम के एक लीडर प्रेजेंट डे राजस्थान में भरतपुर नाम की एक इंडिपेंडेंट रियासत कायम करते हैं और इस तरह से जाटों का एक किंगडम एग्जिस्टेंस में आता है जो आज के राजस्थान के भरतपुर में हुआ करता था। ये जाट रिबेलियन कभी भी मुगल्स पूरी तरह से क्रश नहीं कर पाए, हालांकि ये बहुत रूथलेसली जाटों के गांव में हमला करके उनको मारते थे, लेकिन इससे जाटों की मुगल्स के अगेंस्ट रिबेलियन करने की इंटेंसिटी और will power सिर्फ और सिर्फ और बढ़ती गई। तो ये एक ऐसा रिबेलियन था जिसने उत्तर भारत में पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी क्रिएट कर दी थी aurangzeb के अगेंस्ट। दूसरा रिबेलियन यहां पे हम देखते हैं अहोम रिबेलियन। देखिए अहोम कौन थे, सबसे पहले अगर उसको समझना चाहें तो हमें समझना होगा अहोम कहां रहते थे। अब तक हमने कभी भी हिस्ट्री में इनका जिक्र नहीं किया। This is the present day Assam region और यही इलाके हुआ करते थे अहोम के। अहोम एक ऐसी ट्राइब थे जो कि कुछ मंगोलॉइड फीचर्स और कुछ इंडियन फीचर्स की मिक्सचर थे और इन्हीं अहोम ट्राइब्स का किंगडम प्रेजेंट डे आसाम और ब्रह्मपुत्र नदी और उसके पहाड़ों के बीच बसा हुआ था। जब मुगल्स एक्सपेंशन कर रहे थे तब aurangzeb ने अपने बंगाल के गवर्नर मीर जुमला को ये ऑर्डर्स दिए थे कि वो नॉर्थ की तरफ आगे बढ़ें और प्रेजेंट डे नॉर्थ बंगाल के कूच बिहार और वहां से फिर फर्दर आसाम की तरफ अपने टेरिटरीज को एक्सपैंड करें और वहां के लोकल रूलर से चौथ वसूल किया जाए। लेकिन अहोम रूलर राजा चक्रध्वज के लीडरशिप में अहोम्स ने मुगल्स को ट्रिब्यूट्स पे करने से इनकार कर दिया और उसके बाद शुरुआत शुरुआत होती है कई लड़ाइयों की। ऐसी ही एक लड़ाई थी जिसमें मुगलों को बुरी तरह से अहोमों ने डिफीट किया था और वो लड़ाई थी बैटल ऑफ सराई घाट, जिसमें अहोम मिलिट्री कमांडर लचित बोरफुकान की लीडरशिप में अहोम्स बड़ी ब्रेवरी से अपने पहाड़ी इलाकों, बड़ी ब्रह्मपुत्र रिवर के मदद से गुरिल्ला टैक्टिक्स का यूज करके मुगलों को कई महीनों की इस लड़ाई में छका देते हैं और अल्टीमेटली मुगल्स अहोमों के इलाके में अपने डोमिनेंस को सेटअप नहीं कर पाते हैं। आगे चल के और भी कई लड़ाइयां होती है छोटी बड़ी, लेकिन अहोम टेरिटरी के ऊपर कभी भी मुगल्स कंप्लीटली कब्जा नहीं कर सकते हैं। तो ये अहोम रिबेलियन इनके लिए बहुत बुरा साबित हुआ, क्योंकि अहोम्स कई बार बंगाल तक जाके मुगल छावनियों के ऊपर हमला करके उनको डिस्ट्रॉय करते थे as a strategy, as a tactics of their guerrilla warfare. आखिर ये मैंने भी वर्ड यूज किया, टर्म यूज किया, guerrilla warfare. What is guerrilla warfare? इसे गुरिल्ला या गुएरिल्ला वॉरफेयर भी कहा जाता है, लेकिन इसे गोरिल्ला वॉरफेयर नहीं कहा जाता है। गोरिल्ला एक जानवर होता है, लेकिन गुएरिल्ला एक स्पेनिश वर्ड है जिसका मतलब होता है योद्धा, लड़ाका या छापा मार तरीके से लड़ाई करने वाला। अक्सर हम ये देखते हैं, खासतौर पे इन सारे रिबेलियंस में एक फीचर हमको कॉमन दिखाई देता है कि जिसने भी मुगल्स के अगेंस्ट लड़ाई करी उनकी टैक्टिक्स गुवेरिल्ला वॉरफेयर की रही। आप में से बहुत, आप सभी लोग नेशनल डिफेंस एकेडमी ज्वाइन करना चाहते हैं, आगे चल के आर्म्ड फोर्सेस ज्वाइन करेंगे, और क्योंकि आप लोगों को इन सब चीजों में बहुत इंटरेस्ट है इसलिए मुझे यकीन है कि आपको, आप में से बहुत से लोगों को ये पता होगा गुरिल्ला वॉरफेयर कैसे होता है। गुरिल्ला वॉरफेयर हमेशा तब होता है जबकि दो आर्मीज बहुत अनइक्वल साइज की होती, जहां पर एक आर्मी बहुत बड़ी, हैवी और इक्विप्ड होती है, वहीं दूसरी आर्मी छोटी, कम ट्रेंड या अनइक्विप्ड हो सकती है। ऐसे में छोटी और बड़ी आर्मी के बीच में फ्रंटल असॉल्ट्स, आमने सामने की लड़ाई छोटी आर्मी के लिए डिजास्ट्रस साबित होती है। इसीलिए जब भी कोई छोटी आर्मी अपने से बड़ी ताकत के खिलाफ लड़ाई करती है तो वो सहारा लेती है गुरिल्ला टैक्टिक्स का, जिसमें वो अपने से बड़ी फौज के का मुकाबला सामने से नहीं करते। कभी दाएं से हमला करना, कभी बाएं से हमला करना, रात को हमला करना, या जब दुश्मन लड़ाई के लिए तैयार नहीं हो तब हमला करना, और जब दुश्मन काउंटर अटैक करे तो जाकर छुप जाना किसी ऐसी जगह जहां उसको कोई ढूंढ न सके। कभी-कभी लोकल पॉपुलेशन में घुल मिल जाना और इस तरह से बड़ी आर्मी को छका देना, उन्हें थका भी देना और छका के थका के घायल करके उनका मोरल तोड़ देना। ये लड़ाई गुरिल्ला टैक्टिक्स से जब लड़ाई लड़ी जाती है तो एक युद्ध में कभी भी जीत नहीं मिलती है। इस तरह की लड़ाइयां सालों तक चलती है। इसी तरह की लड़ाई हम देखते हैं कि कश्मीर में टेररिस्ट्स ने इंडियन स्टेट के अगेंस्ट छेड़ के रखी है, लेकिन वो इतने सालों में सक्सेस नहीं हो पाए क्योंकि इंडियन आर्मी का नारा है कि fight a guerrilla like a guerrilla. हमारी स्ट्रेटेजी बहुत अलग है और हम उनसे उन्हीं की तरह लड़ाई करते हैं। जब आप, आप में से बहुत से लोग आर्मी ज्वाइन करेंगे और राष्ट्रीय राइफल्स का हिस्सा होंगे, तब आप खुद ये जानेंगे कि गुरिल्ला से लड़ाई करने के लिए गुरिल्ला की तरह बनना होता है।
आप में से बहुत सारे लोग C I J W counter insurgency और जंगल वॉरफेयर स्कूल में ट्रेनिंग भी हासिल करेंगे, जहां पे आपको यही सिखाया जाएगा कि इस तरह की छापा मार तरीकों से लड़ाई करने वाली फौज से कैसे मुकाबला किया जाता है। बहरहाल मुगल्स ये नहीं सीख पाए थे, वो अभी भी अपनी बड़ी-बड़ी आर्मीज बड़े-बड़े मैदानों में ले जाके कोशिश करते थे प्रोवोक करने की कि दुश्मन उनके सामने आके लड़े, लेकिन दुश्मन चालाक थे। दुश्मन गुरिल्ला टैक्टिक्स का यूज करके इनको छकाते थे और इसी तरह अहोमों ने कई सालों तक इनको छकाया और आसाम और नॉर्थ बंगाल के इलाके मुगलों के हाथ से जाते ही रहे। एक और रेबेलियन जो हम देखते हैं मुगलों के अगेंस्ट, जिसे बुंदेला रेबेलियन कहा जाता है। देखिए, बुंदेला बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे मुगलों के। बुंदेला राजपूत थे। प्रेजेंट डे मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के एडजॉइनिंग एरियाज में ये एक स्ट्रॉन्ग किंगडम भी हुआ करता था। जब जहांगीर के जहांगीर का कोरोनेशन होना खतरे में था, अकबर जहांगीर से परेशान था, यानी कि प्रिंस सलीम से परेशान था, तब अकबर ने फाइनल डिसीजन लेने के लिए अबुल फजल को तलब किया था कि अबुल फजल आप आएं और मुझे सलाह दें कि मैं किसको कोरोनेट करूं, क्या जहांगीर के बेटे खुसरो मिर्जा को या फिर उनके फादर प्रिंस सलीम को। जहांगीर यानी कि सलीम ये जानते थे बहुत अच्छी तरह से कि अबुल फजल उनके फेवर में डिसीजन नहीं देंगे, इसीलिए प्रिंस सलीम या जहांगीर ने अपने फ्रेंड वीर सिंह बुंदेला, जो कि बुंदेलखंड के रूलर थे, मैं अगेन बताता हूं प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के जो लगते हुए इलाके हैं, ये बुंदेलखंड का रीजन कहलाता है, और यही के रूलर वीर सिंह बुंदेला ने जहांगीर के कहने पे अबुल फजल की हत्या कर दी थी। अबुल फजल जो अकबर के नौ रत्नों में से एक था और मुगलों के, और फिर अगले रूलर जब जहांगीर बनते हैं तो वो वीर सिंह बुंदेला को दोस्ती का इनाम देते हैं। इस तरह से बुंदेला और मुगल से एक दूसरे के बहुत क्लोज कंपेनियनशिप में काम करते हैं। बाद में हम देखते हैं कि बुंदेला हाउस और मुगल्स के बीच में फ्रेंडशिप नहीं रहती है और दुश्मनी शुरू हो जाती है। यह सब कुछ शुरू हुआ था शाहजहां के दौर में। वजह यह थी कि जहांगीर के बेटे शहरयार को मार के खुर्रम थ्रोन पे बैठे थे। हालांकि खुर्रम भी जहांगीर के बेटे थे, लेकिन शहरयार नूरजहां के दामाद थे और बुंदेला ग्रुप फेवर करता था शहरयार को। और ऐसे में जब शहरयार का असैसिनेशन कर दिया जाता है तो फिर वीर सिंह बुंदेला के डिसेंडेंट विक्रमजीत सिंह बुंदेला और उनके फादर जुझार सिंह बुंदेला नए रूलर शाहजहां को एक्सेप्ट नहीं करते।
As a result of which Shahjahan अपने बेटे खुर्रम को भेज के बुंदेलास को न्यूट्रलाइज कर देता है। जुझार सिंह बुंदेला और उनके बेटे विक्रमजीत सिंह बुंदेला सबसे पहले रिबेलियन इनिशिएट कर देते हैं, aurangzeb के दौर में नहीं, शाहजहां के दौर में, लेकिन aurangzeb के हाथों मारे जाते हैं। लेकिन aurangzeb के दौर में बुंदेला रेबेलियन की झंडे को थामा था एक यंग लड़के ने, जिनका नाम हम भारत के इतिहास में महाराजा छत्रसाल के नाम से जानते हैं। महाराजा छत्रसाल, जिन्होंने 5 घुड़सवार और 25 पैदल सैनिकों के दम पर उस वक्त की government of India Mughal empire 10 lakh की फोर्स के अगेंस्ट रिबेलियन कर दिया था। जरा सोचिए कि हौसला क्या होता है। हम में से बहुत सारे लोग कोई काम इसलिए नहीं कर पाते हैं या हम ये सोचते हैं कि हम वो काम नहीं कर पा रहे क्योंकि हमारे पास में रिसोर्सेज नहीं है और इसीलिए हम हार मान लेते हैं। आप सोचिए, राजा छत्रसाल ने 5 घुड़सवार और 25 पैदल सैनिकों के दम पर मुगल्स के अगेंस्ट रिबेलियन किया था, जिनकी नफरी 10 लाख की थी, जिनकी तादाद, जिनके सोल्जर्स 10 लाख की तादाद में थे। क्या आप ऐसा कर सकते हैं? अगर नहीं तो फिर आप छत्रसाल जैसे महान योद्धा भी नहीं बन सकते। लेकिन अगर आप ऐसा कर सकते हो तो आप शायद छत्रसाल जैसे महान योद्धा ना बनो, लेकिन एनडीए जरूर क्रैक कर सकते हो। तो ये हौसला होना चाहिए इतिहास बनाने के लिए। 5 घुड़सवार और 25 पैदल सैनिकों को लेके इन्होंने मुगल्स के अगेंस्ट रिबेलियन किया, और किसकी प्रेरणा से? छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रेरणा से। छत्रसाल पहले शिवाजी महाराज के पास गए थे कि मैं आपके साथ मिलके लड़ना चाहता हूं। छत्रपति शिवाजी महाराज ने इनको कहा कि नहीं, जहां हो वहां लड़ो, मैं मदद कर दूंगा, मैं गाइड कर दूंगा, मैं हौसला दे दूंगा, लेकिन अपनी पोजीशन पे लड़ो। मुगल्स को हम तब हरा पाएंगे जब मुगल्स के अगेंस्ट पूरे देश में अलग-अलग जगह विद्रोह चलेंगे, तब मुगल्स कमजोर पड़ेंगे। और उन्हीं की प्रेरणा से महाराजा छत्रसाल ने 5 घुड़सवार 25 पैदल सैनिकों के दम पर जो रिबेलियन किया, तो धीरे-धीरे लोग इनके साथ जुड़ते गए इनके हौसले को देखते हुए, और इनका रिबेलियन ऐसा सक्सेसफुल हुआ कि by the death of Aurangzeb he was controlling almost all the Bundelkhand of present day India. तो इस तरह से बुंदेला रेबेलियन भी एक सक्सेसफुल रेबेलियन होता है मुगल्स के against, followed by Pashtun rebellion. देखिए, पश्तूनों के बारे में भी हम बात कर चुके हैं, इन्हें पठान भी कहा जाता है, और प्राइमरीली ये लोग इंडियन सबकॉन्टिनेंट के नॉर्थ वेस्टर्न इलाकों में रहने वाले लोग थे, जो कि खैबर के दर्रे और हिंदुकुश के पहाड़ों के निवासी हुआ करते थे।
भारत की कई वॉरियर ट्राइब्स की तरह ये भी बहुत मार्शल नेचर के होते थे। यहां पर भी रेबेलियन की प्रमुख वजह aurangzeb नहीं, उसके ऑफिसर्स होते हैं, जो कि पश्तूनों के एक गांव के ऊपर हमला करके वहां कई लोगों को मारते हैं और कई विमेन को रेप करते हैं, जिससे पश्तून पूरी तरह से एजिटेट हो जाते हैं और मुगल्स के अगेंस्ट एक रिबेलियन शुरू कर देते हैं under the leadership of Khushal Khan Khattak. और इस तरह से पश्तूनों का रिबेलियन शुरू होता है। हालांकि aurangzeb बहुत तरह की कोशिशें करता है पश्तूनों के रिबेलियन को क्रश करने के लिए, पैसे देने से लेके इस्लाम का हवाला देने तक, और इन दोनों से बात न बने तो फोर्स का यूज करने तक, लेकिन पश्तून रिबेलियन को वो कभी भी पूरी तरह से क्रश नहीं कर पाता है। और उत्तर भारत में उसको एक और बड़ा जख्म मिलता है पश्तून रिबेलियन के फॉर्म में। The next rebellion was Satnami rebellion. Satnami एक ग्रुप था सन्यासियों का जिसके लीडर वीरभान थे। aurangzeb की ऐसी फैनेटिक पॉलिसीज जो कि मंदिर तोड़ने, जजिया जैसे टैक्सेस को इंपोज करने के ऊपर फोकस्ड थी, ऐसी पॉलिसीज के अगेंस्ट इन सन्यासियों के ग्रुप ने एक रिबेलियन खड़ा कर दिया था जिसकी लीडरशिप वीरभान ने करी थी। और दिल्ली के दक्षिण के इलाकों में सतनामियों ने aurangzeb की फौज के अगेंस्ट कई लड़ाइयां लड़ी, जिसमें उनमें कईयों को सक्सेस मिली, लेकिन कई लड़ाइयों में उनको हार का सामना करना पड़ा, उनके लीडर का प्रोसिक्यूशन हो गया। लेकिन सतनामियों का रिबेलियन अपने लेवल पे चलता भी रहा और दूसरे होने वाले कई रेबेलियंस को ये सतनामी सपोर्ट भी करते रहे। Now the another rebellion that was followed in the Aurangzeb's period was Rajput rebellion, a very important rebellion. अभी हमने देखा पिछले कई चैप्टर्स में कि राजपूत और मुगल्स के बीच में एक बहुत क्लोज एसोसिएशन था। अकबर की राजपूत पॉलिसी को भी हमने जाना समझा था और इन्हीं राजपूतों के मदद से मुगल्स इतना बड़ा एम्पायर क्रिएट कर पाए थे। इन्हीं राजपूतों की मदद से majority of the population of India came under the accepted the Mughal overlordship. और ऐसा क्या हो गया कि राजपूतों को ही मुगलों के अगेंस्ट या aurangzeb के अगेंस्ट रिबेलियन करना पड़ा? तो ये थी aurangzeb की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी, जहां पर कि वो ये चाहते थे कि मारवाड़ में, मारवाड़ का जो किंगडम था, जो प्रेजेंट डे वेस्टर्न राजस्थान के इलाके में सिचुएटेड है, इस किंगडम के रूलर राजा जसवंत सिंह की डेथ हो चुकी थी एंड उनकी दो वाइफ्स प्रेग्नेंट थी, but still they had not given birth to the child. Aurangzeb ऐसा चाहते थे कि मारवाड़ की थ्रोन के ऊपर उनका इन्फ्लुएंस हो जाए, कब्जा हो जाए, और इसीलिए उन्होंने राजा जसवंत सिंह की दोनों प्रेग्नेंट रानियों को आगरा के किले में हाउस अरेस्ट कर लिया था।
राजपूत कमांडर्स मारवाड़ के ये चाहते थे कि इन रानियों को और उनसे पैदा होने वाले राजकुमारों को वापस मारवाड़ को सौंपा जाए, जहां से वो बिलोंग करते थे, जहां से वो ताल्लुक रखते थे। लेकिन aurangzeb ऐसा करने के लिए तैयार नहीं था और इसीलिए दुर्गा दास राठौड़ की लीडरशिप में मारवाड़ के राजपूतों ने एक रेबेलियन किया, जहां पर ना सिर्फ वो आगरा के किले से दोनों रानियों और इन्फेंट यानी नवजात राजकुमारों को छुड़ा के लाए और बड़ी ब्रेवरी से मुगल ट्रूप्स के नाक के नीचे से उनको निकालकर मुगल ट्रूप्स से युद्ध करके अपने बलिदानों को देके ये रानियों को और राजकुमारों को मेवाड़ लेके आते हैं। जिसके बाद aurangzeb इनका पीछा करता है और राजकुमारों को पकड़ने की कोशिश करता है और इसी के साथ शुरुआती, शुरुआत होती है राजपूत रिबेलियन की। जब aurangzeb इंटरफेयर करता है मारवाड़ के पॉलिटिक्स में, उसकी थ्रोन पर अपने चॉइस का रूलर बिठाने या गवर्नर बिठाने के लिए, तो बाकी राजपूत किंगडम्स जो मेवाड़ और धुंधार के राजपूत किंगडम्स थे या मेवाड़ के और आमेर के राजपूत किंगडम्स थे, ये भी मारवाड़ को सपोर्ट करते हैं और aurangzeb के अगेंस्ट पूरे राजस्थान में एक रिबेलियन हो जाता है। As a result of which Aurangzeb को बहुत लॉसेज होते हैं, कई लड़ाइयां होती है। यहां पे लॉस सिर्फ मिलिटरीली लॉस नहीं था, ये लॉस जो था ये फेथ का भी लॉस था, क्योंकि राजपूत और मुगल एसोसिएशन के वजह से ही मुगल एम्पायर इतना बड़ा बना था। इसमें राजपूतों को भी बहुत फायदा हुआ था, लेकिन इस विश्वास के टूट जाने से दोनों को ही बहुत नुकसान हुआ। प्राइमरीली मेनली मुगल्स को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। बाद में aurangzeb ने इन राजपूतों के सामने हार मानते हुए अजीत सिंह को एक्सेप्ट कर लिया था as the next ruler of Marwar, लेकिन तब तक ये विश्वास टूट चुका था और इसके बाद मुगल राजपूत रिलेशंस कभी भी वैसे नहीं बन पाए जैसे कि इससे पहले थे। तो ये रिबेलियन एक बहुत गहरा आघात पहुंचाता है मुगल्स को, लेकिन किसी की गलती नहीं थी, सारी पॉलिसीज aurangzeb की एक्सपेंशनिस्ट या फैनेटिक पॉलिसीज थी जिसके कारण उसके अगेंस्ट ये रिबेलियंस हो रहे थे। And finally Sikh rebellion, last but not the least. Aurangzeb के कुछ ऑफिसर्स जो बड़े रूथलेस थे, प्रेजेंट डे कश्मीर रीजन में फोर्सिबल कन्वर्जन्स कर रहे थे। बहुत सारे कश्मीरी पंडित अपनी जान को और अपनी इज्जत को बचाने के लिए पंजाब में भागकर आते हैं, जहां पे वो बहुत सारे गुरुद्वारों में शेल्टर लेते हैं। और यहीं पर सिखों के गुरु तेग बहादुर को जब ये बात पता चलती है कि कश्मीरी पंडितों का फोर्सफुल कन्वर्जन करवाया जा रहा है, तो वो aurangzeb को चैलेंज करते हैं। वो पंडितों को कहते हैं, हिंदुओं को कहते हैं कि जाओ, जाकर aurangzeb से कह दो कि गुरु तेग बहादुर का धर्म परिवर्तन करके दिखा दे। अगर ऐसा करने में वो कामयाब हो जाता है तो हम सारे लोग, सारे पंडित इस्लाम को एक्सेप्ट कर लेंगे। और जब ये चैलेंज हुकूमत को दिया जाता है तो aurangzeb की हुकूमत एक्शन में आती है। गुरु तेग बहादुर को कैप्चर करके, इम्प्रिजन करके दिल्ली लाया जाता है, जहां पे उनको फोर्स किया जाता है उनके रिलीजन को छोड़कर इस्लाम को एक्सेप्ट करने का। गुरु तेग बहादुर जो ये कहते हैं कि हम सभी रिलीजन को रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन फोर्स एक्सेप्टेड नहीं है, और इसीलिए क्योंकि आप फोर्सफुली हमको एक रिलीजन एक्सेप्ट करने के लिए कह रहे हो, हम कभी भी नहीं करेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। जब इनको ये थ्रेट दिया जाता है कि आपको जान से मार दिया जाएगा, तब भी गुरु तेग बहादुर टस से मस नहीं होते हैं। फाइनली गुरु तेग बहादुर का बीहेडिंग होता है उसी जगह जहां आज दिल्ली में गुरुद्वारा शीशगंज है, वहीं उन्हें बिहेड किया गया था। लेकिन उसके इन बिहेडिंग, उनके इस बिहेडिंग के कारण पंजाब के सिख एजिटेट हो जाते हैं। गुरु तेग बहादुर के पुत्र, सिखों के दसवें गुरु, गुरु गोविंद सिंह जी अपने लीडरशिप में मुगलों के अगेंस्ट एक रिबेलियन शुरू कर देते हैं, जो सिख रिबेलियन के नाम से जाना जाता है। पंजाब के अंदर सिख उसी तरह से एक एग्रेरियन कम्युनिटी थी जिस तरह से उत्तर भारत में जाट एक एग्रेरियन कम्युनिटी थी। लेकिन सिखों ने भी हथियार, घोड़े और थोड़ी बहुत जो भी वेल्थ उनके पास उस वक्त थी वो इकट्ठी करी और रिबेलियन कर दिया एक माइटी पावर के अगेंस्ट पंजाब में। ग्वेरिल्ला टैक्टिक्स का यूज करके इन्होंने मुगलों को कई लड़ाइयों में छकाया और एक से एक लड़ाइयां हैं जिक्र करने लायक, लेकिन अभी फास्ट ट्रैक कोर्स है, हम सारी लड़ाइयों के बारे में बात नहीं करेंगे। आज हम इतनी ही चीजें डिस्कस करेंगे। देखिए, सारे रिबेलियंस जो थे ये aurangzeb के एम्पायर को अलग-अलग जगह से डेंट लगा रहे थे, उसको तोड़ रहे थे, उसमें दरार ला रहे थे। ये सारे रिबेलियन तो अपना काम करते ही हैं, लेकिन वो रिबेलियन जो कि last nail in the coffin of Mughal empire साबित होता है, that was the Maratha rebellion under the leadership of Shivaji Maharaj और better known as Chhatrapati Shivaji Maharaj. लेकिन आज हम छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में बात नहीं करेंगे, हम ये बात कल के चैप्टर में करेंगे, क्योंकि छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में आज बहुत कम वक्त में बात करना उनके कैरेक्टर के साथ जस्टिस नहीं होगा। इसीलिए आज हम अपने टॉपिक्स के डिस्कशन को यहीं एंड करते हैं और अब हम सॉल्व करते हैं पिछले कुछ टॉपिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस को। तो आइए एक एक करके क्वेश्चंस को देखते हैं, किस तरह से क्या क्वेश्चंस हमें पूछे जा सकते हैं, और आप भी अंदाजा लगाइए कि क्या आंसर्स होंगे इन क्वेश्चंस के। सबसे पहला क्वेश्चन, The only Hindu courtier of Akbar who accepted Deen Ilahi was. अभी दीन इलाही के बारे में हमने बात करी थी, मैंने आपको बताया था दीन इलाही के बारे में कि ये अकबर के द्वारा शुरू किया गया एक रिलीजन माना जाता था। बहुत सारे कंटेम्प्रेरी हिस्टोरियंस ये कंक्लूड करते हैं कि किसी भी पुराने लिटरेचर में अकबर के द्वारा कोई रिलीजन शुरू करने की कोई ऐसा प्रॉपर ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन नहीं है। तो ये अकबर का एक कोड ऑफ कंडक्ट था, वे ऑफ लाइफ था जो उसने प्रोपोगेट किया था, which was not taken well by his courtiers, जो इसके कोर्टियर्स, इसके दरबारियों ने बहुत अच्छे से एक्सेप्ट नहीं किया था और ख़ास तौर पे उसके हिंदू दरबारियों ने तो बिल्कुल भी नहीं किया था। और एक ही हिंदू दरबारी उसका जो कि दीने इलाही को एक्सेप्ट करता है, क्या आपको वो याद है? ये मैं बता चुका था। अगर किसी को याद नहीं है या पिछला लेक्चर अटेंड नहीं किया था, सो दिस आंसर इज बीरबल, जो कि राजा महेश दास के नाम से भी जाने जाते हैं। राजा महेश दास जो कि एक बहुत ही विटी पर्सन थे। देखिए एक और चीज यहां पे मेरे मुझे याद आई कि हमने अकबर के चैप्टर में नवरत्नों को डिस्कस करना भूल गए थे या समय की कमी के कारण कर नहीं पाए थे, तो अभी इस क्वेश्चन के टाइम पर ही हम नवरत्नों का डिस्कशन भी कर लेते हैं। तो अकबर के कौन-कौन से नौ रत्न थे और उनका क्या-क्या इंपॉर्टेंस था, एक एक करके बात करते। सबसे पहले तो ये जो चार नाम लिखे हुए हैं यहाँ पे, इन चार नामों की ही बात कर लेते हैं। सबसे पहला नाम आप देख पा रहे हो बीरबल, जिनके बारे में मैंने कहा राजा महेश दास, एक बहुत ही विटी पर्सन, हाजिर जवाब, तेज और अपने रूलर के एक बहुत अच्छे एडवाइजर, हमेशा अच्छी सलाह देने वाले। बीरबल और अकबर के से जुड़ी हुई हजारों कहानियां हैं और करोड़ों चुटकुले हैं, जिनमें से एक भी अभी हम यहां डिस्कस नहीं करेंगे। मैं सिर्फ आपको एक पॉइंट बताऊंगा जिससे हमको बीरबल के इंपॉर्टेंस के बारे में पता चलता है कि how important he was for emperor Akbar. Fatehpur Sikri जो कि अकबर के द्वारा बसाया हुआ एक टाउन था, जो उसकी सेकंड कैपिटल के रूप में भी जाना जाता था, इस फतेहपुर सीकरी में अकबर के पैलेस के नजदीक अगर किसी कोर्टियर का पैलेस है तो वो बीरबल का है। बाकी दूर दूर तक बड़े बड़े मिनिस्टर्स और ऑफिसर्स के पैलेसेस नहीं है। इससे ये सब देखिए, कोई भी रूलर अपने प्रेमाइसेस के आसपास किसी ऑफिसर को रहने नहीं देते थे, क्योंकि प्रेमाइसेस उनका प्राइवेट रेसिडेंस होता था। यहां पे उनकी कई रानियां भी होती थी। ऐसे में अकबर का बीरबल के रेसिडेंस को अपने बहुत नजदीक रखना ये इंडिकेट करता है कि ही नीडेड हिम, और वो बहुत अच्छे कंपेनियंस थे और बीरबल बहुत अच्छे सलाहकार रहे होंगे अकबर के, इसीलिए वो उनके बहुत क्लोज रहते हैं। तो एक आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस, एविडेंस है बीरबल के बारे में। बीरबल की death unfortunately north western India में इन्हें भेजा जाता है अकबर के द्वारा, जहां पर यूसुफ जई नाम की पश्तून ट्राइब के अगेंस्ट ये एक्सपेडिशन करते हैं और उसी एक्सपेडिशन में इनकी डेथ हो जाती है। तो इस तरह से राजा महेश दास, जो कि बीरबल के नाम से भी जाने जाते थे, एक विटी पर्सन थे, अकबर के एक प्राइमरी एडवाइजर थे और बहुत क्लोज कंपेनियन थे। दूसरा कैरेक्टर हमें यहां दिखाई दे रहा है राजा टोडरमल। राजा टोडरमल का अपॉइंटमेंट शेर शाह सूरी के जमाने का था। ये सीनियर थे, एक्सपीरियंस थे, अकबर के फाइनेंस मिनिस्टर थे। वैसे अकबर के फा-, पहले फाइनेंस मिनिस्टर तो शमसुद्दीन अतका खान थे, लेकिन क्योंकि उन्हें अधम खान ने कत्ल कर दिया था, उनकी हत्या कर दी थी, तो उसके बाद अगले फाइनेंस मिनिस्टर टोडरमल बनते हैं। यही टोडरमल अकबर के लिए, मुगलों के लिए दह साला बंदोबस्त नाम के एग्रीकल्चरल रिफॉर्म को लेके आते हैं, जिसमें मुगल्स किसी इलाके की जमीन के बेसिस पर उनसे टैक्स लेते थे, लेकिन 10 साल के लिए फिक्स्ड अमाउंट में लिया जाता था। सपोज आपकी जमीन में काली मिट्टी है, बारिश ठीक-ठाक होती है, जो फसल आप उगा रहे हैं उसकी मार्केट में वैल्यू बहुत अच्छी है, तो आपसे एक्स वाई जेड या टू बी आपके लिए काम आसान बनाने के लिए 15% आपसे टैक्स लिया जाएगा एग्रीकल्चरल, सपोज एक एग्जाम्पल के तौर पे। तो अगले 10 साल तक 15% लिया जाएगा। 10 साल बाद रिव्यू होगा, आपकी मिट्टी की क्वालिटी, आपकी क्रॉप की वैल्यू मार्केट में और आपकी फसल कौन सी आप उगाते हैं। अगर आपकी इन सारी चीजों का डेप्रिसिएशन हुआ है तो 15% से कम कर दिया जाएगा टैक्स अगले 10 सालों के लिए। और अगर इन चीजों में एप्रिसिएशन हुआ है, बढ़ी है चीजें, तो 15% से कुछ बढ़ा दिया जाएगा अगले 10 सालों के लिए फिक्स्ड अमाउंट। इस सिस्टम को दहसाला बंदोबस्त कहते थे। दहसाला बंदोबस्त का एडवांटेज मुगल्स के लिए यह था कि उन्हें यह पता चल जाता था कि अगले 10 सालों तक हमें कितना टैक्स मिलेगा। अगर आपको ये पता हो कि अगले कुछ दिनों तक या अगले कुछ महीनों तक या अगले कुछ सालों तक आप कितना अर्न करोगे, तो आप बहुत स्मार्टली अपनी चीजों को प्लान कर सकते हो।
अगर आपको कुछ खरीदना है तो आप खरीद सकते हो, आपको पता होगा आप खरीद पाओगे या नहीं पाओगे, आप इंस्टॉलमेंट्स दे पाओगे या नहीं दे पाओगे। अगर आप जानते हो कि अगले कुछ सालों तक मैं इतना अर्न कर लूंगा तो आप उस वेल्थ को मैनेज कर सकते हो, कहाँ कैसे करना है, जो कि एक फाइनेंस मिनिस्टर के लिए बहुत जरूरी होता है। और इसीलिए राजा टोडरमल ने ये सिस्टम निकाला था जिसे दह साला बंदोबस्त यानी दस साल का बंदोबस्त कहा जाता था। Now we come to another Navratna of Akbar, Tansen. Tansen जो कि सभी जानते हैं म्यूजिशियन थे, ग्रेट म्यूजिशियन थे, बहुत अच्छा गाते थे। कितना अच्छा गाते थे आ, ये इसी बात से अंदाजा लगता है कि जब पहली बार तानसेन ने अकबर के सामने प्रेजेंट किया था, अपने परफॉर्म किया था अकबर के सामने, अकबर ने इन्हें एक लाख रुपए का इनाम दिया था। एक लाख रुपए किस दौर के हम बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं सिक्सटीन सेंचुरी की। एक लाख रुपए आज भी बहुत बड़ा अमाउंट होता है, सोचिए उस वक्त कितना बड़ा अमाउंट होता होगा। और अगर इतना बड़ा अमाउंट अकबर ने इन्हें दिया है तो अकबर जिंदगी में पहली बार गाना नहीं सुन रहे थे, उन्होंने कई अच्छे अच्छे सिंगर्स को सुना था, लेकिन तानसेन को एक लाख रुपए दिए थे, इसका मतलब तानसेन कितना बढ़िया गाते होंगे। तानसेन ओरिजिनली प्रेजेंट डे मध्य प्रदेश के नॉर्दर्न इलाकों के यानी ग्वालियर रीजन के रहने वाले थे और इनका ओरिजिनल नाम राम तनु पांडे था। बाद में ये तानसेन के नाम से जाने गए और अपनी लाइफ के आखिरी फेज में इन्होंने एक सूफी सेंट मोहम्मद गौस के इन्फ्लुएंस में इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया, इसीलिए लाइफ के आखिरी फेज में ये मियां तानसेन के नाम से जाने गए थे। एक और यहां पे जो हमको नवरत्न दिखाई दे रहे हैं वो है राजा मान सिंह। राजा मान सिंह जो कि हम जानते हैं हल्दी घाटी में जिन्होंने मुगलों के आगे, मुगलों की तरफ से लीड किया था, एक फेमस कमांडर थे मुगल पीरियड के। और मुगल एक्सपेंशन के प्रोसेस में अकबर जब एक्सपेंशन कर रहे थे अपना, उस प्रोसेस में इन्होंने बहुत सारे इलाके कॉन्कर करके दिए थे। खास तौर पे इंडस रिवर को पार करके नॉर्थ वेस्ट में काबुल के इलाके इन्होंने कैप्चर किए थे। वो एक स्प्लेंडेड एडवेंचर था, एक्शन था। तो ये भी एक नवरत्न थे। इनके अलावा अबुल फजल जो अकबर की बायोग्राफी लिखते हैं, वो अकबर के एक इंपॉर्टेंट फ्रेंड भी थे और नौ रत्नों में से भी एक थे, एक स्कॉलर थे। उन्हीं अबुल फजल के बड़े भाई फैजी जो अपने छोटे भाई की तरह ही एक बहुत बड़े स्कॉलर थे, ये भी अकबर के एक इंपॉर्टेंट मेंबर थे नवरत्नों के। साथ ही साथ मुल्ला अजीउद्दीन जो कि रिलीजियस मैटर्स पे अकबर को एडवाइस किया करते थे, ये भी एक इंपॉर्टेंट मेंबर थे नवरत्नों के। Followed by Abdul Rahim Khan e Khana, the supreme commander of Mughal force, son of Bairam Khan and a very famous Hindi कवि। एक बहुत ही मशहूर हिंदी के ये पोएट थे अब्दुल रहीम खान ए खाना, जो कि नौ रत्नों में से एक थे। अब्दुल रहीम खान ए खाना बैरम खान के बेटे भी थे, वही बैरम खान जिन्होंने अकबर को नर्चर किया था अर्ली डेज में। बाद में यही बैरम खान को अकबर, यही अब्दुल रहीम खान ए खाना को अकबर ऊंची पोजीशन से नवाजते हैं। ये वही अब्दुल रहीम खान ए खाना है जि, जिन्होंने महाराणा प्रताप के अगेंस्ट लड़ाई को अबैंडन कर दिया था, क्योंकि महाराणा प्रताप ने इनको एक गुडविल जेस्चर शो किया था लड़ाई के दौरान। इनकी लेडीज जो पकड़ी गई थी लड़ाई में उनको वापस करके, रिलीज करके, अनकंडीशनली रिलीज करके। ये वही अब्दुल रहीम खान ए खाना है जिनके दोहे रहीम के दोहों के नाम से मशहूर हैं। और मुगल कोर्ट के अंदर एक और रत्न जो नौ रत्नों का हिस्सा है वो है मुल्ला दो प्याजा, जिनके ओरिजिनल कैरेक्टर के बारे में ज्यादा लिटरेरी इंफॉर्मेशन हमको नहीं मिल पाती। मुल्ला दो प्याजा, ये बड़ा अजीब सा नाम है कि ये मुल्ला थे ये तो तय है, अब ये दो प्याजा क्या है ये बड़ा मुश्किल है बताना। आपने रेस्टोरेंट्स वगैरह में बहुत सारी ऐसी डिशेस खाई होगी जिनके नाम के आगे दो प्याजा लिखा हुआ रहता है। कुछ नाम याद आ गए होंगे आपको, पनीर दो प्याजा, चिकन दो प्याजा एंड सो मेनी दो प्याजा। ये क्या होती है दो प्याजा? तो और इनका नाम ऐसा क्यों था? क्योंकि ऐसा माना जाता है कि शायद ये जो रॉयल किचन था उस किचन के भी हेड शेफ थे, साथ ही साथ एक मुल्ला भी थे और अकबर के एक एडवाइजर भी थे। लिटरेचर्स में इन्हें बीरबल का काउंटर पार्ट या बीरबल का राइवल भी कहा जाता है। ये बीरबल के, बीरबल से बहुत जलते थे और बीरबल को नीचा दिखाने की कोशिश करते थे, लेकिन Birbal always prove to be the better one. और ये मुल्ला दो प्याजा जो थे, अब ये दो प्याजा दो प्याजा बड़ा अजीब सा लगता है नाम, मैं आपको बता देता हूँ, छोटी सी चीज़ है। कुछ ऐसी डिशेज होती है जिनमें जब बनाया जाता है जिनको, तो प्याज दो स्टेज में डलता है। पहली बार जो कुक होने के लिए डलता है और दूसरी बार ऊपर से गार्निशिंग वगैरह के लिए डलता है। ऐसी पर्शियन डिशेस को एंशिएंट और मेडाइवल टाइम्स में दो प्याजा कहते थे। क्योंकि इनके नाम के साथ में दो प्याजा जुड़ा हुआ है, इसीलिए ये कहा जाता है कि शायद रॉयल किचन के हेड शेफ भी थे। तो ये सारे आपके नौ रत्न थे और सारे नौ रत्नों की हमने अलग-अलग क्वालिटीज को देखा। वैसे मैं आपको ये भी बता दूं कि ये नौ रत्नों का कॉन्सेप्ट बहुत रोमांटिसाइज्ड कॉन्सेप्ट है।
हमको किसी उस दौर के लिटरेचर में लिस्ट वाइज कोई नौ रत्न नहीं मिलते। वैसे तो अकबर के 36 रत्न माने जाते हैं और इन 36 में से जो टॉप 9 है उन्हें नौ रत्न कहा जाता है। लेकिन ये नौ रत्न अगर हमको लिटरेरी एविडेंसेस में नहीं मिल रहा है तो ये हम क्यों लेके आ गए, क्यों इसके बारे में इतने क्वेश्चंस बनते हैं, क्यों इसके बारे में इतना पढ़ा कहा सुना जाता है? तो वजह है अकबर से पहले के रूलर्स। अकबर से पहले के हिंदू रूलर्स का ये ट्रेडिशन हुआ करता था कि उनके कोर्ट में कुछ ऐसे मेंबर्स जो बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटीज रखते थे उन्हें रत्न कहा जाता था, और उनमें से जो टॉप 9 या 10 होते थे या 8 होते थे उन्हें दिग्गज या रत्न कहा जाता था। हम देखते हैं कि इस तरह हमको सबसे पहला एविडेंस मिलता है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, जिनके 9 रत्न थे। बाद में हमको कृष्णदेव राय भी दिखाई देते हैं जिनके अष्ट दिग्गज थे। शिवाजी के बारे में भी हम उनके अष्ट प्रधानों को पढ़ेंगे। तो ऐसे में मुगल एम्परर के कोई नौ, इतने बड़े एम्परर, इतना बड़ा एम्पायर, इतनी अच्छी हुकूमत, तो इनके भी तो कुछ रत्न रहे होंगे। तो इतिहासकारों से रहा नहीं गया, उन्होंने भी इनके कोर्टियर्स में से कुछ विद्वानों को छांट के नौ रत्न बना दिया। लेकिन अब ये कॉन्सेप्ट इतना मजबूत हो गया है कि क्वेश्चन की तरह पूछ भी लिया जाता है और इसके आंसर्स भी होते हैं कि भाई अकबर के कितने रत्न थे, तो नौ रत्न थे, इनमें से कौन सा था कौन सा नहीं था वगैरह वगैरह पूछ लिए जाते। तो हमको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अब ये याद ही रखना पड़ेगा कि अकबर के नौ रत्न थे, जो ओरिजिनली हमको कोई एविडेंस नहीं मिलता है उसका। जैसे अकबर के दीने इलाही का रिलीजन होने का एविडेंस नहीं है, लेकिन अब वो फैक्ट इतना एस्टैब्लिश हो गया है कि अब वो मान ही लिया जाता है कि अकबर ने कौन सा रिलीजन शुरू किया था। अगर क्वेश्चन में आएगा तो आपको आंसर दीने इलाही ही करना है, जबकि मैं ये खुद बता रहा हूं आपको कि ऐसे एविडेंस ही नहीं है कि उसने कोई रिलीजन शुरू किया था। बट अब वो अगर झूठ भी था या आधा सच भी था तो उसको बार-बार बोल के पक्का सीमेंट कर दिया गया है। आप भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना, ये जो आधे सच धीरे-धीरे होके सीमेंटेड बन चुके हैं। तो ठीक है, ये नवरत्नों के बारे में भी हमने डिस्कस कर लिया, ये क्वेश्चन भी हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। Where the French established their first factory. जैसे कि हमने बात करी थी आज के चैप्टर में कि aurangzeb फ्रांसीसियों के लिए या फ्रेंच पावर के लिए फ्रेंडली था, क्योंकि उस वक्त तक फ्रेंच पावर किसी तरह का कोई कॉलोनियल एम्बिशन शो नहीं कर रही थी, इसीलिए aurangzeb ने इन्हें परमिशन दी थी प्रेजेंट डे गुजरात के सूरत में अपनी फैक्ट्री स्टैब्लिश करने की। और यही फ्रांसीसियों का पहला फैक्ट्री था जो उन्होंने स्टैब्लिश किया था इंडिया में with the permission of emperor Aurangzeb. अंग्रेजों के अगेंस्ट हमने बात करी थी, aurangzeb बहुत रूथलेस था क्योंकि उसको अंग्रेजों के इरादों पे डाउट था और उसने 3 बार अंग्रेजों को अलग-अलग लड़ाइयों में डिफीट किया था, जिनमें से एक तो नेवल बैटल था। खैर आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
During the Mughal rule, the police duties in districts were entrusted to the officials known as districts में या डिस्ट्रिक्ट्स यानी क्या? हमने बात करी थी mughal administration की, जहां पे एम्पायर था, फिर सूबे थे, सूबों के नीचे सरकार थे, सरकार के नीचे क्या थे? परगना थे, परगना के नीचे महल और महल के नीचे गांव थे। तो इस तरह से यूनिट्स थी अलग-अलग। और इसमें सवाल ये पूछा जा रहा है कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कौन करता था पुलिस डिपार्टमेंट का काम। तो पहले आपको ये याद रखना होगा डिस्ट्रिक्ट यानी किससे रिलेट करेंगे हम, तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपके रिलेट होंगे परगना से। और आप परगना में जब देखोगे कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने वाला ऑफिसर कौन था, तो आंसर है इसका फौजदार। जो मैंने आपको एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम बताया था, आप उसको एक बार अच्छे से देख लेना, समझ लेना, रटने की कोशिश मत करना बिल्कुल भी। एक बार उसको समझ लोगे। और कैसे समझना है, जैसे मैंने आपको बताया था, India further divided in states, states divided in divisions, divisions divided in districts, districts in tehsils and tehsils in village. इसी कंपैरिजन में उनके एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स को रख के देखना, जल्दी याद हो जाएगा। इसका आंसर फौजदार है। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। During whose reign did William Hawkins visit the Mughal court to secure a right to trade in Mughal ports? किसके दौर में विलियम हॉकिंस आया था? कैप्टन विलियम हॉकिंस, जो कि एम्बेसडर बन के आया था इंग्लैंड के किंग जेम्स का। ऑब्जेक्टिव था कि कैसे भी करके मुगल एम्पायर से ट्रेड के साथ ट्रेड के लिए परमिशंस मिल जाए, फैक्ट्रीज एस्टैब्लिश करने की परमिशन मिल जाए। As a matter of fact इसका आंसर जहांगीर है। कैप्टन विलियम हॉकिंस का आना जहांगीर के दौर में हुआ था और कैप्टन विलियम हॉकिंस जहांगीर से परमिशंस हासिल करने में कामयाब रहे थे। यहीं से ब्रिटिशर्स की जर्नी शुरू होती है इंडिया में, पहले तो ट्रेड की और फिर आगे हम जानते ही हैं कि ट्रेड करते करते रूलर बनने की journey. Coming to the next question, the Mughal school of painting was interested in portraying. पिछले चैप्टर में हमने मुगल स्कूल ऑफ पेंटिंग के बारे में भी बात करी थी और हमने उसमें यह देखा था कि मुगल स्कूल ऑफ पेंटिंग का प्राइमरी सब्जेक्ट मैटर क्या होता है। और चार ऑप्शंस को देखने के बाद अगर आपने वो लेक्चर भी नहीं देखा है, अगर मेरा सिर्फ मुगल पेंटिंग्स को समझाने वाला स्लाइड भी आपने देखा है, तो आप इस क्वेश्चन का सही आंसर लगा सकते हो। और इसीलिए मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा, मैं चाहता हूं कि आंसर कमेंट बॉक्स में आप दें। अगले क्वेश्चन के बारे में हम बात करते हैं। The dead body of Babur by his own choice lies buried in.
मोहम्मद जहीरुद्दीन बाबर, जिसने भारत को कॉन्कर तो कर लिया था, लेकिन तुजुक ए बाबरी जो कि उसकी ऑटोबायोग्राफी थी, उसके अंदर उसने बार-बार ये बात कही है कि उसका दिल उसके मदरलैंड में ही बसता है। और उसका मदरलैंड कहाँ था? सेंट्रल एशिया, जिस जगह को फरगाना भी कहा जाता था। बाबर जब भारत को जीत लेता है और जब यहाँ पे उसके लास्ट मोमेंट्स होते हैं, उसको जब ये समझ में आ जाता है कि मेरी डेथ हो जाएगी, तो वो ये कहता है कि मुझे यहाँ नहीं दफनाना भारत में, मुझे मेरे मादरे वतन में दफनाना, यानी कि मेरे मदरलैंड में दफनाना। और उसका मदरलैंड कहाँ था? उसका मदरलैंड समरकंद फरगाना में था। अनफॉर्चुनेटली मुगल्स कभी भी उन इलाकों तक कॉन्क्वेस्ट नहीं कर पाते। प्राइमरीली बाबर के दौर में ही कॉन्क्वेस्ट नहीं हो पाती है उस इलाके में, इसीलिए बाबर की डेथ होती है, उसे शुरू में आगरा में ही दफनाया जाता है, लेकिन बाद में इससे निकाल के, इस आगरा की कब्र से उसको निकाल के फाइनल रेस्टिंग पीस उसका काबुल बनाया जाता है। तो प्रेजेंट डे क्वेश्चन के हिसाब से the dead body of Babur by his own choice lies buried in, उसकी चॉइस तो फरगाना थी, लेकिन अगर फरगाना तक नहीं तो वो चाहता था कि काबुल में ही दफना दिया जाए, जहां उसने अपनी लाइफ का एक बहुत बड़ा फेज बिताया था। तो प्रेजेंट प्राइम इसकी डेथ हुई थी आगरा में, यहाँ पे इसको दफनाया गया था, बाद में यहाँ से निकाल के इसके रिमेन्स को ले जाके काबुल में दफनाया गया था। तो इस तरह से बाबर का, Babur lies buried in Kabul. Now we have another question, assertion and reason. Babur won the first battle of Panipat. And reason is Babur was first to introduce the use of cannons in India. Cannons यानी क्या? Cannons यानी कि तोपखाना, जो कि मैंने बात करी थी, फायर आर्म्स। फायर आर्म्स क्या होते हैं और एक बंदूक किस तरह से वर्क करती है। आप आर्म्ड फोर्सेस ज्वाइन करना चाहते हैं, आपको, आप में से बहुत सारे लोगों को बहुत इंटरेस्ट होगा वेपन्स में, कमेंट बॉक्स में लिख के बताना शॉर्टली बंदूक कैसे वर्क करती, फायर आर्म वर्क कैसे करता है। खैर, यहां पर हम देखते हैं एक असर्शन, बाबर ने पानीपत की पहली लड़ाई को जीता। दूसरा, बाबर ने ऐसा इसीलिए किया क्योंकि उसने तोपों का यूज किया। तो बिल्कुल सही बात है, बाबर ने तोपों का यूज किया, यह भी बिल्कुल सही बात है। बाबर ने पानीपत की पहली लड़ाई को जीता, यह भी सही बात है। और बाबर ने पहली लड़ाई में तोपों का यूज किया इसीलिए पहली लड़ाई को जीता, ये बिल्कुल सही बात है, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर ए है। Both A and R are true and R is the correct explanation of A.
Coming to the next question, the original name of Tansen, the greatest musician of the court of Akbar was. ओ, गलती से मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में ही इसका आंसर दे दिया था, इसीलिए अगेन मैं इसका आंसर नहीं दूंगा। कमेंट बॉक्स में आपको लिख के बताना है कि तानसेन या लेटर नोन एज मियां तानसेन का ओरिजिनल नाम क्या था। Another question, of the following with whom Akbar did not come into contact. Akbar के बारे में हमने बात करी थी कि अकबर भारत के सारे रिलीजन्स को समझने की कोशिश करते थे। उन्होंने कई रिलीजन्स के स्कॉलर्स को बुला के रिलीजियस डिबेट्स और डिस्कशंस भी करवाए थे। ऐसा कौन सा सेक्ट या रिलीजन था जिसके स्कॉलर्स को वो नहीं बुला पाए थे? तो as a matter of fact इसका आंसर है Buddhist. Buddhist is the answer. लेकिन यहां पर एक और एक दो फैक्ट्स और हैं जो कि हमको समझने पड़ेंगे। यहां पे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि अकबर के ऊपर कौन से रिलीजन का इन्फ्लुएंस सबसे ज्यादा था, तो जब भी ये क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो इसका आंसर जैनिज्म होगा। हालांकि अकबर हिंदुओं के ज्यादा क्लोज कंपेनियनशिप में रहा था, लेकिन उसके ऊपर सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस जैनिज्म का माना जाता है। गुजरात के एक जैन मॉन्क हरि विजय सूरी, जिनके उपदेश सरमन्स को सुनने के बाद अकबर, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि जैन हो गया था, लेकिन अकबर के ऊपर जैनिज्म का इन्फ्लुएंस हुआ था। अकबर ने कुछ हद तक अपनी लाइफ से नॉन वेजिटेरियनिज्म को खत्म कर दिया था और वेजिटेरियनिज्म को एम्ब्रेस किया था। उसने महावीर जयंती पे अपने एम्पायर में स्लॉटर हाउसेस भी बंद करवाने शुरू कर दिए थे। तो ये एक बहुत बड़ा कदम था अकबर का और एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस था अकबर के ऊपर किसी एक खास रिलीजन का, और वो रिलीजन था जैनिज्म। लेकिन जिनसे वो बिल्कुल कांटेक्ट में नहीं आया था वो बुद्धिस्ट थे। ऑप्शन में एक और वर्ड आपको दिखाई दे रहा है, पारसी। ये लोग कौन थे? इन्हें जोरोएस्ट्रियंस भी कहा जाता है, जो एंशिएंट टाइम्स में ईरान से माइग्रेट करके इंडिया आए थे, जिनका अपना एक यूनिक रिलीजन है, जिनकी होली बुक जेंद अवेस्ता है, जो जो जरथुष्ट्र को अपना गॉड मानते हैं। लेकिन अकबर के ऊपर किसका इन्फ्लुएंस सबसे ज्यादा रहा? जैन्स का। और अकबर का कांटेक्ट बिल्कुल भी नहीं रहा किन स्कॉलर से? बुद्धिस्ट, क्योंकि by that time Buddhism India में एक्सटिंक्ट हो चुका था। Next question, the Mansabdari system was founded by Akbar and the Mansabdars were. Mansabdar होते कौन थे? क्या ये मिलिट्री कमांडर होते थे?
बिल्कुल सही बात है, ये होते थे मिलिट्री कमांडर। अगर किसी मनसबदार को सवार की रैंक मिली हुई है मतलब वो मिलिट्री कमांडर है। क्या ये प्रोविंशियल गवर्नर्स होते थे? बिल्कुल सही बात है, होते थे। इन्हें प्रोविंस, प्रोविंसेस को गवर्न करने की जिम्मेदारियां भी दी जाती थी। क्या ये हाई सिविल और मिलिट्री ऑफिसर्स होते थे? तो बिल्कुल होते थे। मनसबदार का तो मतलब ही यही होता था। हजार से ऊपर के मनसबदार आमिर अल कबीर कहलाते थे, मतलब कि हाई सिविल और मिलिट्री ऑफिसर्स, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो जैसे मैंने कहा कि ये तीनों ही थे, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑल ऑफ द अबव। आपको ये ध्यान रखना है, मनसबदार प्रोविंशियल गवर्नर्स भी हो सकते थे, छोटे मनसबदार परगना के अंदर फौजदार भी हो सकते थे, उनसे छोटे मनसबदार किसी, अ, तहसील के अंदर, अ, शिकदर भी हो सकते थे, या फिर प्रोविंशियल गवर्नर यानी कि सूबेदार भी हो सकते थे अगर वो बड़े मनसबदार हैं। तो मनसबदार तो रैंक्स होते थे, ये किसी भी तरह के सिविल और मिलिट्री पोजीशन को होल्ड कर सकते थे। अगर किसी मनसबदार, कोई मनसबदार सिर्फ जात का मनसबदार है तो वो अपने साथ ट्रूप्स नहीं रखेगा, लेकिन अगर कोई जात के साथ साथ सवार का मनसबदार भी है तो वो अपने साथ घुड़सवार ट्रूप्स भी रखेगा, यानी कि ये मिलिट्री कमांडर्स भी होते थे। इसीलिए इसका correct answer all of the above है। इसी के साथ ये सेशन यही एंड होता है। जय हिंद।